नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और आपकी स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही है। और इसमें आपने देखा होगा कि हम लोगों ने सबसे पहले प्राचीन भारत का इतिहास कवर किया, उसके बाद हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का भी इतिहास कवर किया और अब हम लोग आपका आधुनिक भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं। और इसमें लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोगों ने नरमपंथ और गरमपंथ आंदोलन के बारे में विस्तार से बात किए थे। और आज की इस क्लास में हम लोग प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति पर बात करने वाले हैं। 1913 से लेकर 1919 के बीच जो कुछ भी हुआ है उस पर बारे में बात करेंगे। और इससे पहले आप लोगों को बता दूं कि आपके लिए एक मतलब सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और इसी में आपको सभी क्लासें मिल जाएंगी, चाहे वो इतिहास की हो, भूगोल की हो, संविधान की हो, या आप देखिए और भी आपकी साइंस हो या इकोनॉमी हो, आपका पूरा सिलेबस कवर मिलेगा यहाँ। और ये क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी और साथ में ही आगे देखेंगे आप लोग मुख्य परीक्षा के लिए भी आपको बेस मजबूत करेंगी। अगर अगर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी करें जो स्टेट लेवल पर होते हैं और सेंट्रल लेवल पर होते हैं, तो मुझे लगता है कि अगर आप लोगों ने इतना कवर कर लिया तो आपका कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। बहुत ही विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं। और इसमें एक ओवरव्यू पहले आपको दे देते हैं। हम लोग प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति में एक पृष्ठभूमि देखेंगे और प्रथम विश्व युद्ध के बारे में जानेंगे और भारत के संदर्भ में भी देखेंगे और भारतीय दृष्टिकोण क्या रहा है प्रथम विश्व युद्ध को लेकर, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और उसके बाद हम लोग प्रथम विश्व युद्ध का भारत पर प्रभाव क्या पड़ा है, इसमें आर्थिक प्रभाव, राजनीतिक प्रभाव, वो भी देखेंगे हम लोग। और प्रथम विश्व युद्ध के प्रमुख आंदोलन कौन हुए उस दौरान, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। जैसे आप देखेंगे होम रूल लीग आंदोलन हो गया, ठीक है, इस पर भी विस्तार से बात कर लेंगे। एक लखनऊ समझौता होता है इसी बीच, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और फिर आप देखेंगे गदर आंदोलन हुआ इसी बीच, गदर आंदोलन पर भी बात कर लेंगे और विस्तार से बात करेंगे, कोई शॉर्ट बात नहीं करेंगे। और इसलिए आप देखेंगे थोड़ी लंबी क्लासें हो रही हैं, तो मुझे लगता है पढ़ने के लिए अगर मिल रहा है तो टाइम मायने नहीं रखता है।
और आप देखते हैं कि हम लोग पढ़ते वक्त बड़ा मोबाइल मतलब टाइमिंग देखते हैं, और जब और कोई कोई काम कर रहे होते हैं वहाँ कोई टाइमिंग की पाबंदी नहीं रहती है। तो यहाँ मत रहने दीजिए, वहाँ रहने दीजिए पाबंदी। और इसी बीच हम लोग खिलाफत आंदोलन के बारे में भी विस्तार से बात करेंगे। इतने सब आप देखेंगे टॉपिक हम लोग आज की क्लास, इस क्लास में जानेंगे। तो 20वीं शताब्दी में प्रथम विश्व युद्ध की घटना संपूर्ण विश्व को प्रभावित करने वाला ऐसा काल है और जिसने साम्राज्यवादी शक्तियों के साथ साथ औपनिवेशिक जनता को भी प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित किया। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि जो आप देखिए कि राजा देश थे, यानी कि जो शासक देश थे, उन पर भी इसका प्रभाव पड़ा, उन्हें भी प्रभावित किया, और जो गुलाम देश थे उन पर भी प्रभाव पड़ा। यानी कि आप देखिए भारतीयों पर भी प्रभाव पड़ता है और अंग्रेज हमारे ऊपर शासन कर रहे थे तो उन पर भी इसका प्रभाव देखने को मिलता है। और इस समय आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जहां साम्राज्यवादी शक्ति अपने कुत्सित हितों और क्षेत्रीय विस्तार, गुटीय हितों की सुरक्षा, साम्राज्यवादी प्रसार के लिए लड़ रही थी, वहीं उपनिवेश की जनता अपने राष्ट्रीय हितों के लिए लामबंद हो रही थी, इकट्ठा हो रही थी, भारतीय इकट्ठा हो रहे थे। और अंग्रेज आप देखिए क्या कर रहे थे, अपने हित के लिए तरह तरह से शोषण कर रहे थे। और इसका आधार पश्चिमी देशों द्वारा स्वतंत्रता, समानता और स्वायत्त जैसे मूल्यों एवं आत्मनिर्णय का सिद्धांत ही था। और इस काल में भारतीय उपनिवेश में राष्ट्रीय आंदोलन ने न केवल गति पकड़ी बल्कि अपना क्षेत्रीय विस्तार भी किया और विभिन्न विचारधाराओं, प्रवृत्तियों और आप देखेंगे उद्देश्यों पर आधारित राष्ट्रीय आंदोलन में यह चरण एक व्यापक बदलाव का काल था। और आपको बता दूं कि प्रथम विश्व युद्ध जब चल रहा था उसी समय भारत हमारे गांधी जी आते हैं और पहले विश्व युद्ध में आप देखेंगे गांधी जी ने अंग्रेजों की एक तरह से मदद की थी। उन्हें लगता था कि अंग्रेज हमें उसके बदले कुछ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं देखने को मिला। और वहीं आप देखिए बहुत सारे भारतीय इसी समय को एक तरह से अवसर भी समझ रहे थे कि आप देखिए कि इस अवसर का हम लोग फायदा उठाकर अंग्रेजों को बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं। और ये समय वो था आप देखिए जब बहुत सारे देश अंग्रेजों से अलग होने की कोशिश कर रहे थे, अपने आप को आज़ाद कर चुके थे। और इस काल में उदारवादी विचारधारा पर आधारित नरमपंथियों के दोहरे चरित्र का आभास प्रकट हुआ। वहीं उग्र विचारधारा वाले गर्मपंथियों को नए सिरे से जनाधार विकसित करने के विकल्पों पर ध्यान पड़ा। और देखिए नरमपंथी और गर्मपंथी के बारे में पिछली क्लास में हम लोग विस्तार से बात करने कर चुके हैं, तो आप लोग वहां जाकर जरूर देखिएगा। और गर्मपंथी कहने का मतलब है कि आप देखिए हाथ जोड़ने से काम नहीं चलेगा, पत्र लिखने से काम नहीं चलेगा। यहाँ आप देखिए गोली की बात करते हैं, हिंसा की बात करते हैं, और नरमपंथी कहते हैं कि हमारा काम कर दीजिए, हाथ जोड़ते हैं, प्रार्थना पत्र लिखते हैं, मिलते हैं, शिष्टमंडल एक तरह से बहुत सारे लोग मिलकर जाकर प्रार्थना करते हैं।
दूसरी तरफ आप देखें कि युद्धकाल को सुअवसर मानकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक संगठित क्रांतिकारी आंदोलन गदर आंदोलन का प्रारंभ हुआ और इन दोनों के बीच एक नई और अपेक्षाकृत महत्वपूर्ण तीसरी प्रवृत्ति का उभार देखने को मिला। यह निचले स्तर पर सांप्रदायिकता, वर्गीय व जातीय हितों का उभार था जो कालांतर में राष्ट्रीय आंदोलन के लिए निर्णायक साबित होने वाला था। और प्रथम विश्व युद्ध और भारत को अगर आप देखें, आप सभी जानते हैं कि 1914 से लेकर 1919 तक लड़े, लड़ा गया पहला प्रथम, प्रथम विश्व युद्ध, और भारत से कुछ भी लेना देना नहीं था इसका। और यह युद्ध साम्राज्यवादी यूरोपीय देशों के अपने स्वार्थों के कारण लड़ा गया था। हमारी कोई इसमें भागीदारी नहीं थी, हमारी वजह, हम वजह नहीं थे इसमें लड़ने की, यानी कि, यानी कि भारत की बात कर रहा हूं। तब भी विडंबना यह थी कि इस युद्ध ने भारत को अत्यंत महत्वपूर्ण तरीके से प्रभावित किया। ब्रिटेन उप-, ब्रिटेन का उपनिवेश होने के कारण इसे भी युद्ध में शामिल, शामिल कर लिया गया। यानी कि हमारा कोई मतलब ही नहीं है, हमारी वजह से कुछ हो ही नहीं रहा है, लेकिन भारत को भी इसमें युद्ध में शामिल कर लिया। और बिना भारत, भारतीयों की मतलब आप सोचिए कि उनकी स्वेच्छा, मतलब कुछ भी उनसे पूछा भी नहीं है, उनकी राय भी नहीं ली। और युद्ध के दौरान भारत में उपलब्ध प्रत्येक प्रकार के संसाधनों का खूब खूब एक तरह से उपयोग किया उसका। और आप देखेंगे कि खूब उपयोग किया और इस्तेमाल किया। और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उदारवादी दल के नेतृत्व में थी। जब आपका प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था उस समय कांग्रेस यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसकी स्थापना 28 दिसंबर उन-, 1885 में हुई थी, इसका नेतृत्व किसके पास था? उदारवादी दल के पास था। और कांग्रेस ने अंग्रेजों की युद्ध प्रयत्नों में सहायता देने को एक कर्तव्य और सौदा करने की भावना से समर्थन किया। परंतु कुछ लोग ऐसे भी थे जो यह समझते थे कि कोई रियासतें, रियायतें नहीं मिलेंगी जब तक सरकार पर कोई दबाव नहीं डाला जाएगा, और यही आगे आकर मिला भी। प्रथम विश्व युद्ध जब आप देखिए खत्म होता है उसके बाद हमें कुछ उसका मिला भी नहीं है। लेकिन आप लोग एक बात याद रखिएगा, प्रथम विश्व युद्ध हमारा कोई लेना नहीं देना नहीं था, लेकिन हमारा उन्होंने आर्थिक और आप देखिए पैसे से इस्तेमाल किया, हमारे लोगों का इस्तेमाल किया उसने, अंग्रेजों ने। और प्रथम विश्व युद्ध पर अगर भारतीय दृष्टिकोण अगर हम लोग देखें तो आप देखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय नेताओं का दृष्टिकोण ब्रिटेन अथवा मित्र राष्ट्रों के प्रति सकारात्मक था और आम राय यह थी कि इस युद्ध में ब्रिटेन को सहयोग देना चाहिए और केवल क्रांतिकारी ही इस विचार के समर्थक थे कि युद्ध को एक अवसर के रूप में लेते हुए सरकार के खिलाफ षड्यंत्र सशक्त संघर्ष छेड़ देना चाहिए। यानी कि कहने का मतलब यह है कि आप देखिए जो क्रांतिकारी लोग थे, जो समर्थक थे, वो चाह रहे थे कि इस अवसर का हम लोग फायदा उठाएं और हमें सरकार के खिलाफ, जो अंग्रेजी सरकार है उसके खिलाफ सशक्त संघर्ष छेड़ देना चाहिए, ये अच्छा मौका है। लेकिन जो दूसरे लोग थे वो आप देख रहे, कह रहे थे कि भारत को अंग्रेजों की मदद करनी चाहिए, अंग्रेज उसके बदले में कुछ देंगे। और आप देखेंगे महात्मा गांधी को यहाँ तक कह दिया गया कि भर्ती करने वाला एक एजेंट बता दिया गया कि अंग्रेजों के पहले विश्व युद्ध में गांधी जी मदद कर रहे थे। युद्ध के आरंभ होने पर मित्र राष्ट्रों ने घोषणा की कि वे यह युद्ध किसी साम्राज्यवादी उद्देश्य के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वरन विश्व की लोकतांत्रिक व्यवस्था को बचाने के लिए लड़ रहे हैं। और आप देखेंगे कि उनके इस कथन पर यकीन करने की कोई वजह नहीं हुई, नहीं ना होते हुए भी, क्योंकि तीसरी दुनिया के देशों में लोकतंत्र था ही नहीं है। कांग्रेस के नेताओं ने यह सोचकर सरकार को सहयोग दिया कि युद्ध में विजयी होने पर सरकार भारत में राजनीतिक सुधार आरंभ करेगी। युद्ध काल में आप देखेंगे कांग्रेस के चार अधिवेशन 1914 से लेकर 1918 तक हुए और सभी में साम्राज्यवादी युद्धों को समर्थन दिया गया और मित्र राष्ट्रों की विजय की कामना की गई। और एक अधिवेशन में तो सरकार के प्रति इस बात के लिए कृतज्ञता व्यक्त की गई कि उसने भारतीय सैनिकों को महाराज की प्रजा की हैसियत से साम्राज्य के अन्य भागों के निवासियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर न्याय और अधिकार के पक्ष में लड़ने के लिए भेजा है। और आप देखेंगे गांधी ने लोगों में सेना में भर्ती होने और साम्राज्य के पक्ष में लड़ने से प्रेरित किया। उन्हें भर्ती वाला सर्जेंट या एजेंट कहा गया जाने लगा था और सरकार ने उन्हें इसके बदले में केसर हिंद की पदवी भी प्रदान की थी। राजे महाराजाओं ने भी सरकार की अग्रणी सहायता की। यानी कि आप देखिए गांधी जैसे लोगों ने भी अंग्रेजों की मदद की, सरकार की मदद की और जो हमारे देश में महाराजा राजा थे उन्होंने भी सरकार की मदद ही की। और युद्ध के प्रति पिते पिति नेताओं के इस दृष्टिकोण के पीछे निहित उद्देश्य को गांधी के एक कथन द्वारा समझा जा सकता है। 1922 में अपने ऊपर चले मुकदमे के अवसर पर उन्होंने कहा था कि सेवा की इन सारी चेष्टाओं की प्रेरणा मुझे इस विश्वास ने दी कि ऐसी सेवाओं के जरिए अपने देश के लिए पूर्ण समानता का स्तर प्राप्त करना संभव है। ये किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। अब राजनीतिक प्रवृत्तियां क्या रही हैं? सूरत में हुए कांग्रेस विभाजन 1907 का के परिणाम स्वरूप नरमपंथी और गरमपंथी विचारधाराओं पर आधारित राजनीति में बिखराव आ चुका था और नरमपंथियों ने समझौतेवादी नीति अपनाकर मार्ले मिंटो सुधार 1909 को समर्थन देकर कांग्रेस पर अपना वर्चस्व बनाए रखा। एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा, मार्ले मिंटो सुधार कब हुआ? 1909 में। किनके बीच हुआ था समझौता? ये आप देखिए नरमपंथियों और एक तरह से सरकार के बीच। और किंतु इन वर्षों यानी कि 1914 के पहले तक मैं कांग्रेस मात्र एक विचार विमर्श का ही मंच बना रहा और गर्मपंथियों को संगठन से बाहर कर दिया गया और तिलक ब्रिटिश दमनात्मक नीतियों के तहत राजद्रोह के आरोप में मांडले भेज दिए गए, मांडले जेल में भेज दिए गए। वहीं लाला लाजपत राय को देश निकाला कर दिया गया और इन परिस्थितियों में राष्ट्रीय आंदोलन में एक शून्य व्याप्त शून्य व्याप्त हो गया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक गर्म दल के नेता थे। कौन? बाल गंगाधर तिलक हों या आप देखिए कि लाला लाजपत राय हों।
इन परिस्थितियों में राष्ट्रीय आंदोलन में एक शून्य प्राप्त हो गया और उग्रवादी साहित्यिक और राष्ट्रवादी चेतना प्राप्त नवयुवक वर्ग नेतृत्वहीन हो गए, यानी कि अब इनके पास नेतृत्व करता ही नहीं बचा। और यह आक्रोशित वर्ग बंगाल की युगांतर जैसे समूह संघों व व्यापक स्तर पर फैली समितियों के माध्यम से क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रचार करने लगा और इन क्रांतिकारियों को शरण की खोज, प्रेस कानूनों से मुक्त रहकर क्रांतिकारी साहित्य के प्रचार शस्त्रार्थों की खोज के लिए देश से बाहर जाना पड़ा और इस दौरान उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय संपर्क स्थापित कर लिया और अपने संसाधनों को सुरक्षित रख वास्तविक सैन्य षड्यंत्र के लिए उचित अवसर की प्रतीक्षा करने लगे। लेकिन आप देखिए ये भी चुप नहीं बैठे, जो गरम दल के नेता थे वो भी चुप नहीं बैठे, वो भी इस समय आप देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध बना रहे हैं एक तरह से, अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल रिलेशन। और इस दौरान इन क्रांतिकारियों का बंगाल के अतिरिक्त संपूर्ण उत्तर भारत, दिल्ली, पंजाब संयुक्त प्रांत से संपर्क स्थापित हो चुका था और इन संपर्क के माध्यम से इन क्रांतिकारियों का प्रचार विदेशों में रह रहे इन क्षेत्रों के आप्रवासी जनता के बीच हुआ। और तत्कालीन परिस्थितियों में कांग्रेस पर नरमपंथियों का प्रभाव था। अपने बुर्जुआई प्रवृत्ति, क्षेत्रीय नेतृत्वकर्ता के रूप में प्रतिष्ठित होने की लालसा और ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज के आत्मनिर्णय के सिद्धांत को उपनिवेशों में भी लागू करने की घोषणा के बाद भविष्य में संवैधानिक रियायत प्राप्त करने की उनकी महत्वाकांक्षा ब्रिटिश साम्राज्य के साथ सहयोग के लिए प्रेरित कर रही थी, किनकी? कांग्रेसियों की। और दूसरी तरफ गरमपंथियों को भी ब्रिटिश दमन से बचने के लिए और अपने आंदोलन को चलाने के लिए कांग्रेस की आवश्यकता थी। और फलता आप देखेंगे कि नरमपंथी और गरमपंथी एक मंच पर प्रकट हुए और अपने अपने हितों को आगे बढ़ाने का प्रयास करने लगे और यह एकता दीर्घकालिक साबित नहीं हुई। 1918 में आप देखेंगे पुनः इनके बीच विभेद दिखाई देने लगा और जिसे कालांतर में गांधीवादी समन्वयवादी राजनीति से पुनः एक मंच पर आने का मौका मिला। और ये आप्रवासी भारत सरकार के सहयोग से आक्रोशित थे और इन्होंने जल्द ही यह समझ लिया कि विदेशों में उन्हें समानता का अधिकार तभी मिलेगा जब वह स्वतंत्र देश के नागरिक होंगे, यानी कि आज़ाद होंगे। और इस समय आप देखिए कि गांधी जी का भी 1915 में आ चुके होते हैं और कांग्रेस की एक तरह से इनडायरेक्ट आप कहिए कि उन्हीं के छत्र छाया में आने लगती है कांग्रेस। और इस दौरान भारत में संकीर्ण आधारों का गठित मुस्लिम लीग जैसे पार्टियों ने में आंतरिक मतभेद उभर कर सामने आ, आ रहे थे। और 1906 के बाद आप देखेंगे लीग का प्रसार उत्तर पश्चिमी सीमा से बढ़कर संयुक्त प्रांत बम्बई बंगाल के क्षेत्र में मध्यवर्गीय शिक्षित युवा मुस्लिमों के बीच भी हो रहा था। और आप सभी जानते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में होती है। इन बुद्धिजीवियों ने सीमित जनाधार वाले लीग को व्यापक जनाधार वाला दल बनाने और मुस्लिम जनता में राष्ट्रवाद जगाने हेतु कांग्रेस को मंच के तौर पर प्रयोग करने का निर्णय किया।
और इन्हीं परिस्थितियों एवं विभिन्न सामुदायिक आकांक्षाओं के बीच प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति विकसित होना प्रारंभ हुई और एक तरफ आत्मनिर्णय के सिद्धांत को भारत में लागू करवाने के लिए वैधानिक आंदोलन आंदोलन की आवश्यकता थी, तो दूसरी तरफ इस आंदोलन को चलाने के लिए निष्प्राण कांग्रेस का पुनर्गठन अपरिहार्य हो गया था। और राष्ट्रीय आंदोलन के नेतृत्व ने यह समझ लिया कि न केवल कांग्रेस के सामाजिक आधार का विस्तार करना है, बल्कि संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय चेतना का विस्तार भी करना है। और तत्कालीन परिस्थितियों में नरमपंथी और गर्मपंथी सहयोग के लिए विस्तृत जनाधार सबसे पहली आवश्यकता थी। और हिंदू मुस्लिम गठबंधन और होम रूल होम रूल आंदोलन का उदय प्रसार जैसे कार्यों को कांग्रेस के मंच से प्रोत्साहन किया गया। और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे 1916 में लखनऊ पैक्ट होता है, यानी कि लखनऊ समझौता होता है। मुस्लिम लीग को मुसलमानों का प्रतिनिधि मान लिया गया इस इस समझौते में। वहीं होम रूल आंदोलन के रूप में एक गठित, संगठित और स्वस्फूर्त आंदोलन प्रारंभ हुआ और इसके कर्णधार तिलक और एनी बेसेंट थे, बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट। तिलक का प्रभाव क्षेत्र आप देखेंगे महाराष्ट्र और उसके आसपास का क्षेत्र था। वहीं अगर हम लोग एनी बेसेंट का बात करें तो होम रूल लीग में तिलक के प्रभाव क्षेत्र के अतिरिक्त संपूर्ण भारत में इनका प्रभाव था। और होम रूल लीग का उद्देश्य ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहते हुए भारतीयों के लिए स्वायत्त आंतरिक शासन की मांग थी। और इस आंदोलन ने राष्ट्रीय आंदोलन को एक नई दिशा दी और इसने पंजाब, बंगाल, महाराष्ट्र के अलावा आप देखेंगे अपेक्षाकृत नए क्षेत्रों में आंदोलन का प्रसार किया, यानी कि फैलाया। और स्थानीय समितियों का गठन कर योग्य नेतृत्व के अधीन जनता को अहिंसात्मक आंदोलन द्वारा ब्रिटिश सरकार के सम्मुख अपनी मांगें रखने के लिए प्रेरित किया। और संभवतः इसी का प्रभाव था जिसके कारण स्थानीय प्रवृत्ति के समान हितों पर आधारित किसान, मजदूर, जातीय आदि आंदोलन को एक संगठित रूप स्वरूप प्रेरणा मिली, और जो कालांतर में आप देखेंगे आगे जाकर संगठित किसान व मजदूर आंदोलन का कारण भी बना। और राष्ट्रीय आंदोलन में नए नेतृत्व उभर कर सामने आए। उदाहरण के लिए संयुक्त प्रांत में आप देखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू किसानों के नेता के रूप में, तो जिन्ना मुसलमानों के प्रतिनिधि के रूप में, वाडिया और नारायण जोशी मजदूर नेता के रूप में सामने आए। और होम रूल होम रूल आंदोलन की स्थानीय समितियां कांग्रेस के गठन के आधार का आधार बनी और कालांतर में गांधी जी की योग्य नेतृत्व में कांग्रेस को जन आंदोलन प्रारंभ करने वाली वास्तविक राजनीतिक दल के रूप में स्थापित करने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। ये आपको छोटे छोटे देखने को मिलेंगे काम, लेकिन आगे चलकर बड़े साबित हुए। दूसरी प्रवृत्ति के रूप में क्रांतिकारी क्रांतिकारी राष्ट्रवादी आंदोलन गदर आंदोलन के रूप में संगठित हुआ। इसने उग्र प्रयासों द्वारा सशक्त विद्रोह कर भारत को स्वतंत्र कराने का प्रयास किया और इस आंदोलन ने आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धुरी राष्ट्रों से सहायता प्राप्त करने, अप्रवासी भारतीयों को एकजुट करने का प्रयास किया और यद्यपि ब्रिटिश सामर्थ्य को समझने में एक क्रांतिकारी असफल रहे और किंतु भारतीय राष्ट्रीय चेतना जगाने में इनका अमूल्य योगदान रहा है। उदाहरण के लिए विदेशों में रहते हुए अंग्रेजी शिक्षित इन भारतीयों ने साहित्यिक राष्ट्रवाद का माध्यम हिंदू, उर्दू, गुरुमुखी आदि भारतीय भाषाएं बनाई, ना कि अंग्रेजी।
और इन भारतीयों में प्रथम बार विश्व स्तर पर भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष को प्रखर रूप में प्रस्तुत किया और कालांतर में यही नेता भारत में साम्यवादी और समाजवादी विचारों के प्रचारक बने। और इन आंदोलनों के प्रभाव में भारतीय जनता राष्ट्रवादी मूल्यों को ग्रहण कर रही थी और किंतु इन वैचारिक प्रभावों के साथ प्रथम विश्व युद्ध के आर्थिक सामाजिक परिणामों ने इन्हें प्रत्यक्ष तौर पर उद्वेलित किया। यानी कि आप देखिए कि हर किसी का अपना योगदान है और इसीलिए आप लोगों से कहते हैं कि अगर आप लोगों ने भारत का इतिहास पढ़ा है, स्पेशल बुक्स से पढ़ा है, तो मुझे लगता है कि आप किसी भी व्यक्ति के योगदान को आज़ादी में नकार नहीं सकते। आप देखिए कि एक तरफ ये लोग अंग्रेजों का साथ दे रहे थे तो दूसरी तरफ वो भी चुप नहीं बैठे हुए थे, वो भी अपना इकट्ठा लोगों को कर रहे थे। और आगे जाकर आप देखिए कि मकसद सबका एक ही है कि हमें आज़ादी पीना एक तरह से पाना है। और आप देखिए कि रास्ते अलग हो सकते हैं लेकिन आज़ादी मकसद सभी का एक ही था। और इस युद्ध के दौरान दौरान बड़े स्तर पर कृषक यानी कि किसान अन्न को व अन्न को भारतीय सैनिकों के रूप में अंतर्राष्ट्रीय युद्धों में भेजा गया था। और इन सैनिकों की सामग्री व खाद्य सामग्रियों का प्रबंध भारतीय कोष से किया गया था। एक तरह से आप देखिए कि द्वितीय विश्व युद्ध में या पहले विश्व युद्ध में जो पैसा भी खर्च हो रहा था पहले विश्व युद्ध में, वो भी भारतीय था। यानी कि आप देखिए लड़ अपने काम के लिए रहे और खर्च हमारा दे रहे हैं। विभिन्न व्यापारिक गतिविधियों पर अत्यधिक करारोपण किया गया और इस दौरान खाद्यान्न उपज कम होने और बढ़ती मांग ने मुद्रास्फीति को जन्म दिया। और इस मूल्य वृद्धि से ब्रिटिश व्यापारिक कंपनियों, भारतीय जमींदारों, व्यापारियों को बड़ा लाभ हुआ, किंतु आम जनता विभिन्न विपन्न हो गई। अकाल, बीमारी, आर्थिक असंतोष ने वर्षों से प्राप्त वर्गीय विभेद को तीव्र किया। एक तरह से आप लोग साफ समझ लीजिएगा, जैसे आप लोगों को अभी उदाहरण दें, देखिए हमारे देश में जब भी बात होती है तो आप कहते हैं पैसा नहीं है, लेकिन आप देखिए दूसरी तरफ आपने देखा होगा अधिकारियों को देख लीजिए या नेताओं को देख लीजिए, पानी की तरह पैसे बहा रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि आम आदमी को किस तरह से लूट रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये सभी पैसा वो कोई खुद मेहनत करते के तो ला नहीं रहे, आपका ही पैसा आप ही देखते थे कि आप पर टैक्स लगा दिया जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स लगाया जाता है। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है कि हम तो भाई टैक्स नहीं देते हैं, तो मैं ये बता रहा हूँ, झोपड़ी में रहने वाला और महलों में रहने वाला दोनों टैक्स देते हैं। इस गलतफहमी में मत रहिए कि आप टैक्स नहीं देते हैं। आप सभी से पूछ रहा हूँ, आप बताइए, एक समय आपने देखा होगा पार्ले जी बिस्किट देख लीजिए कितना बड़ा आता था, पाँच रुपये का। आज आप देखिए दो रुपये का उस समय जितना आता था, आज वो पाँच का नहीं आ रहा है। देखिए मतलब आप सोचिए कि वजन तो उतना ही है लेकिन कम कैसे होता जा रहा है, यही तो महंगाई देखने को मिल रही है। और आप लोग मोबाइल खरीदते होंगे, माचिस खरीदते होंगे, तो उस पर देखना टैक्स जुड़ा रहता है, ठीक है, तो सब कोई देता है और हमारा ही आपका पैसा से ऐस होता है इनका।
एक तरफ तो आम भारतीय इन भयावह परिस्थितियों में आक्रोशित हो रहा था, यानी कि गुस्सा आ रही थी उन्हें। दूसरी तरफ भारतीय पूंजीपति वर्ग इस युद्ध के कारण अत्यधिक लाभान्वित हो रहा था। और युद्ध के दौरान आयात बाधाओं, सैनिक साज सामान की आवश्यकता आदि ने भारतीय औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया और साथ ही कच्चे माल की उपलब्धता ने इनको लाभ भी बढ़ाया। इन भारतीय पूंजीपतियों ने मजदूरी, मजदूरों को कम मजदूरी देकर पश्चिमी पूंजीपतियों की तरह नए नए उद्योगों का प्रसार किया। इन पूंजीपतियों के लाभ से जहां ब्रिटिश सरकार को युद्धकालीन परिस्थितियों में मदद मिली, वहीं भारतीय मजदूर असहनीय गरीबी में दबे गए। और इस आर्थिक सामाजिक असंतोष के परिणाम स्वरूप भारतीय किसान और मजदूर आंदोलन का उदय होता है और रूसी क्रांति के समाजवादी तत्वों का इन पर महत्वपूर्ण असर पड़ता है। बढ़ती कीमतों, लगानों में वृद्धि, यानी कि लूटिए हमाई को, आप देखिए चाहे वो कर बढ़ा कर करिए, चाहे किसी भी तरह से महंगाई करके करिए, और खाद्यान्नों में कमी आदि से स्थानीय मुद्दों पर आधारित जमींदार कृषक असंतोष यानी कि गुस्सा बढ़ाया। और कालांतर में सामाजिक संरचना के स्वरूप ने इन स्थानीय असंतोष को संकीर्ण धार्मिक रूप प्रदान किया। उदाहरण के लिए बंगाल में एक कृषक प्रजा पार्टी के रूप में, तो केरल में मोपला विद्रोह के रूप में आपको सामने को देखने को मिला। और इन स्थानीय असंतोष के उभरते हिंसक व सांप्रदायिक स्वरूप को रोकने और वर्गीय संघर्ष को राष्ट्रीय आंदोलन के तनाव तत्वाधान में ब्रिटिश विरोध के में परिवर्तित करने में गांधी जी का महत्वपूर्ण योगदान रहा। और गांधी जी ने प्रथम विश्व युद्धकालीन परिस्थितियों में जनता को संगठित करने का कार्य किया और वे नैतिक आधार पर ब्रिटिश सरकार का समर्थन करते रहे, किंतु युद्धोत्तर कालीन परिणामों और ब्रिटिश दमनात्मक कार्यों, रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग, हंटर समिति की रिपोर्टों ने उनका मोहभंग कर दिया। यानी कि आप देखिए गांधी जी का भी जुड़ाव था। गांधी जी को लगता था कि अंग्रेज कुछ हमें देंगे, लेकिन गांधी जी को क्या मिला युद्ध के बाद? आप देखिए जलियांवाला बाग जैसा हत्याकांड, रोलेट एक्ट, तरह तरह की आप देखिए ब्रिटिश कार्यों की ब्रिटिश नीतियां आई, आप देखिए उनका दमनात्मक एक तरह से स्वरूप देखने को मिलेगा। हंटर समिति की रिपोर्ट आई, तो इससे गांधी जी का भी मोह भंग हो गया, गांधी जी का भी भरोसा उठ गया। और इन उपयुक्त विश्लेषणों के आधार पर प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति के व्यापक आयाम उभर के सामने आते हैं। और इस काल में कांग्रेस एक वास्तविक जनाधार आधारित आंदोलन का मंच बना और स्थानीय स्तर के आधारभूत कार्यों के परिणाम स्वरूप योग्य नेतृत्ववाद जनजागृति फैली और युद्धोत्तर आर्थिक सामाजिक परिणामों ने औपनिवेशिक सत्ता के वास्तविक चरित्र को सबके सामने रख दिया। और यह काल हिंदू मुस्लिम एकता का अभूतपूर्व काल सिद्ध हुआ, जो खिलाफत के मुद्दे पर प्रथम संगठित जन आंदोलन और आंदोलन को आंदोलन के वास्तविक रूप यानी कि उचित उद्देश्य, स्वतंत्रता प्राप्ति, विचारधारा, अहिंसात्मक अहिंसात्मक सत्याग्रह, योग्य नेतृत्व गांधी जी की प्राप्ति हुई इसमें, ठीक है, गांधी जी के नेतृत्व की प्राप्ति हुई। और यहाँ ही कहते हैं कि गांधी जी के इसी समय मुस्लिमों में और हिंदुओं में बड़ी एकता देखी गई। आप देखें अगर हम लोग देखिए प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव की बात करें कि इसका प्रभाव भारत पर क्या प्रभाव पड़ा, तो प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव में जहां एक तरफ हिंदू मुस्लिम एकता संगठित हुई और होम रूल आंदोलन गांधी जी के उदय की पृष्ठभूमि तैयार हुई करने वाले जैसे सकारात्मक लक्षण दिखाई देते हैं, वहीं इस युद्ध द्वारा उपजे आर्थिक और सामाजिक असंतोष ने संपूर्ण भारतीय जनता को उद्दलित किया और इस युद्ध ने भारतीय अर्थव्यवस्था को औपनिवेशिक यंत्र के रूप में प्रयोग कर वर्गीय संघर्षों को तीव्र कर दिया। और इन उपभोग उपरोक्त बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कि भारतीय राजनीति और राजनीति राष्ट्रीय आंदोलन पर पड़ने वाले उसके महत्वपूर्ण प्रभावों का क्रमवार विश्लेषण प्रस्तुत किया जा सकता है। और इस युद्ध ने भारत के आर्थिक और राजनीतिक परिदृश्य को गहरा, गहराई तक प्रभावित किया और इसे निम्नलिखित प्रकार से देखा जा सकता है। आर्थिक प्रभाव के रूप में सैनिक जरूरतों के लिए 12 लाख लोगों को की फौज तैयार की गई और इसके लिए लोगों को सेना में भर्ती होने को बाध्य किया गया और इतनी बड़ी संख्या में युवकों और प्रौढ़ों के सेना में जाने से ये श्रम बल की कमी उत्पन्न हो गई, जिससे आर्थिक क्रियाओं के संपादन में बाधा आई। यानी कि भारतीय लोगों को सेना में भर्ती किया गया, समझ रहे हैं आप लोग। और सेना के भर्ती के लिए बल प्रयोग और युद्ध में एक लाख भारतीयों की हताहत होने से जन असंतोष में वृद्धि हुई। यानी कि हमारा इस युद्ध से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मारे कौन जा रहे हैं? भारतीय। नुकसान किन्हें हो रहा है? भारतीयों को। और भारत भारत सरकार का रक्षा व्यय आप देखेंगे कि 300 परसेंट बढ़ गया, यानी कि हमारा कोई लेना देना है नहीं है। और आप देखिए कि पूरा खर्चा हमारे ऊपर से वसूला जा रहा है। और भारतीय राजस्व से आप देखेंगे 1460 लाख पाउंड का व्यय किया गया और जिससे राष्ट्रीय ऋण में 30 परसेंट की वृद्धि हुई है। और इस ऋण को चुकाने के लिए परंपरागत किस्म के छोटे व्यापारियों पर आयकर लगाया गया, तो अब तक इसे मुफ्त थे जो। और इसके अलावा बुजुर्गा वर्ग पर एक नया कर, अतिरिक्त लाभ पर कर भी थोपा गया। और इन कदमों ने छोटे व्यापारियों के साथ बुजुर्गा वर्ग में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध असंतोष पैदा कर दिया, यानी कि गुस्सा पैदा कर दिया। युद्ध के कारण महंगाई में वृद्धि हुई, इसके कारण समाज के प्रत्येक वर्ग में परेशानी का सामना करना पड़ा। मोटी खाद्यान्नों की कीमतों में अपेक्षाकृत अधिक वृद्धि हुई, जिनका उपयोग समाज के निम्न वर्ग अधिक करता था। और एक तरफ उत्पादित वस्तुओं पर किसान मजदूर वर्ग को अधिक खर्च करना पड़ा, दूसरी तरफ आप देखें कि औद्योगिक क्षेत्र की तुलना में उनकी आय काफ़ी कम बढ़ी। और 1911 से लेकर 1925 के बीच किसानों पर साहूकारों का ऋण लगभग दोगुना हो गया। और जूट, कपास, तिलहन आदि व्यापारिक फसलों के कम निर्यात के कारण इनकी खेती करने वाले किसानों किसान भी बर्बाद हो गए। ये आप देखिए, पूछा जा सकता है कि प्रथम विश्व युद्ध का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा, तो ये छोटे छोटे पॉइंट आप लोग जरूर याद रखिएगा। युद्ध काल में हथकरघा उद्योग का उत्तरोत्तर ह्रास हुआ, यानी कि बर्बाद हुआ एक तरह से। और उत्तर और पश्चिमोत्तर भारत के बुनकरों का उद्योग चौपट हो गया। और युद्ध उपरांत यानी कि युद्ध के बाद भारतीय और ब्रिटिश मुद्राओं की विनिमय दर में लगातार अस्थिरता की स्थिति ने विदेशी व्यापार से जुड़े व्यापारियों को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किया। 1918-19 के दौरान देश भर में अकाल पड़ा और इससे खाद्यान्न उत्पादन में कमी आई और दूसरी ओर यूरोप ने यूरोप में युद्ध के कारण खेती चौपट हो गई और स्थिति इसी स्थिति में ब्रिटिश सरकार ने भारत से खाद्यान्न का निर्यात जारी रखा और इससे देश भर में पहले से व्याप्त असंतोष को और भी बढ़ाया गया। यानी कि आप सोचिए कि भारत में ही खाने के लिए लाले पड़े हुए हो, फिर भी आप दूसरे देशों को खाद्यान्न भेज रहे हो, तो स्वाभाविक सी बात है कि यहाँ की जनता, आम लोग होंगे, उनमें गुस्सा बढ़ेगा ही। अगर हम लोग इसके राजनीतिक प्रभाव की देखें तो आर्थिक प्रभाव के साथ राजनीतिक प्रभाव भी देखने को मिलेंगे। और इसमें देखेंगे कि महायुद्ध ने भारत के राजनीतिक परिदृश्य को भी प्रभावित किया पहले विश्व युद्ध ने, और देश की आर्थिक दुरावस्था के कारण राजनीतिक मोर्चों पर भी असंतोष की स्थिति उत्पन्न हुई। और कांग्रेस ने महायुद्ध में भारत के महत्वपूर्ण योगदान का हवाला देते हुए दमनात्मक कानूनों की वापसी और प्रांतीय स्वायत्तता आदि की मांग की अंग्रेजों से, क्योंकि आप सभी देखेंगे कि पहले विश्व युद्ध में कांग्रेस ने अंग्रेजों की मदद की, उस मदद के बदले कुछ उन्होंने मांगा भी। प्रथम विश्व युद्ध ने भारत में हिंदुओं मुसलमानों के बीच एकता का अवसर भी प्रदान किया। और विश्व युद्ध में आप देखेंगे तुर्की की हार हुई और तुर्की विरोधी क्या हुए, तुर्की विरोधी कई कदम उठाए गए। और इससे आप देखेंगे कि जो मुस्लिम थे हमारे भारतीय, भारत में रहने वाले, उन्होंने उनमें गुस्सा उत्पन्न हुई और ब्रिटिश रूप के कारण मुसलमानों के बीच व्यापक असंतोष पैदा हुआ और तुर्की को बांट दिया गया, यानी कि विघटित कर दिया गया और यरूशलेम जैसे पवित्र शहर सहित काफी बड़े इलाके पर अधिकार कर लिया गया। और यरूशलेम को आप देखेंगे मुस्लिम पवित्र पवित्र स्थान मानते हैं। और तुर्की और खलीफा को लेकर मुसलमान काफी चिंतित थे और ब्रिटेन अब तक उनका सबसे बड़ा शत्रु बन गया था। और 1918 की लीग के वार्षिक अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित कर ब्रिटिश सरकार से यरूशलेम और अन्य धार्मिक स्थलों को से अधिकार त्यागने को कहा गया। और दूसरी ओर आप देखेंगे गांधी लगातार इस बात के लिए प्रयास कर रहे थे कि हिंदू और मुसलमानों में एकता स्थापित हो और ये दोनों समुदायों की एकता को साम्राज्यवादी विरोधी संघर्ष के लिए जरूरी समझते थे। और तुर्की के प्रश्न और गांधी के प्रयास से मुसलमान राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा में शामिल हो गए। पहले आप देखेंगे कि अंग्रेजों ने बांटो और राज करो की नीति अपनाई और हिंदुओं और मुसलमानों के बीच खाई उत्पन्न कर दी। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध के बाद आप देखिए इन दोनों में हिंदुओं और मुसलमानों में एकता देखने को मिलेगी। 1917 की रूसी क्रांति विश्व युद्ध का एक परिणाम थी और इस क्रांति का संदेश दुनिया भर में फैला और भारत इससे अछूता नहीं रहा। और एक तरफ इस क्रांति ने शोषित और उत्पीड़ित जनता को विद्रोह की प्रेरणा दी और दूसरी ओर इससे ने लोकतंत्र और स्वतंत्रता के नाम पर युद्ध करने वाले साम्राज्यवादी देशों के वास्तविक चरित्र को उजागर किया। यानी कि अंग्रेजों की करनी और कथनी में फर्क है। क्रांति के बाद आप देखेंगे जिस नए समाजवादी सोवियत रूस का निर्माण हुआ उसने साम्राज्यवादी उपनिवेशवाद का विरोध किया और उसके विरुद्ध संघर्ष में सहयोग और समर्थन देने का आश्वासन भी किया। और क्रांति ने भारत की युवा पीढ़ी को भी प्रभावित किया। 1920 के दशक में भारत में वामपंथी राजनीतिक दलों की स्थापना हुई और जिनका मजदूरों पर विशेष प्रभाव था, किसानों पर विशेष प्रभाव था। और आप देखेंगे पूंजीवादी के विरोधी थे। वामपंथी क्रांतिकारियों की गतिविधियां इस दशक में की उल्लेखनीय राजनीतिक प्रवृत्ति थी। भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों ने भी रूसी क्रांति से प्रेरणा ली। क्रांतिकारी विचारों का सर्वोच्च विकास तब हुआ जब उन्होंने यह समझ लिया कि भारत को ब्रिटिश पराधीनता से ही नहीं बल्कि सामंती शोषण से भी मुक्ति पानी है। यानी कि कुछ लोग ऐसे भी हमारे भारत में भी है, भारतीय भी है, जो आप देखिए आम लोगों का शोषण कर रहे हैं, तो उनसे भी हमें मुक्ति पानी है। और इस विचार के विकास में रूसी क्रांति का अहम योगदान भी माना जाता है। और महायुद्ध ने, ने पश्चिम की अजेयता के साथ साथ पश्चिमी सभ्यता की श्रेष्ठता के मिथक को भी तोड़ दिया, यानी कि गलतफहमी को भी हटा दिया कि जो जो पश्चिम है, यानी कि खासकर अंग्रेज है, ये आप देखिए कि अपराजेय है, यानी कि इन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता है, ऐसा एक तरह से विचार बन चुका था, इनका एक रूप बन चुका था। और पश्चिमी सभ्यता ये सबसे श्रेष्ठ सभ्यता है, ऐसा माना जाता था। इन दोनों से गलतफहमियां हटी और अब आप देखिए कि ऐसा माना जाने लगा कि अंग्रेजों को भी हराया जा सकता है। और युद्ध के कई मोर्चों पर भारतीय सैनिकों ने यूरोपीय फौजों से सफलतापूर्वक लोहा भी लिया। एक देश द्वारा दूसरे देश पर किए जाने वाले अत्याचारों ने यूरोपीय नैतिकता की पोल खोल दी। और जिस तरह से आजकल आप देख रहे हैं ना कि चाइना है, जो आप देख रहे हैं कि विस्तार विस्तारवादी नीति अपनाता है और जितने भी देशों से उसकी सीमा लगती है उतने देशों से उसका सीमा विवाद बना हुआ है। तो इन अंग्रेजों का भी एक ही उद्देश्य था, शोषण करना, लोगों को लूटना। और आप देखिए ये दिखावे के लिए कुछ और कहते रहते थे। युद्ध के दौरान उनके उपरांत युद्ध से उत्पन्न परिस्थितियों के कारण औपनिवेशिक एवं अर्ध औपनिवेशिक देशों में, जैसे मिस्र हो गया, तुर्की हो गया, चीन हो गया, कोरिया हो गया, हिंद चीन हो गया आदि में राष्ट्रीय आंदोलन की गति काफ़ी तेज हो गई और भारत भी इसी विश्वव्यापी उपनिवेश का एक हिस्सा था और यहाँ भी राष्ट्रीय आंदोलन में तेजी आना स्वाभाविक सी बात थी।
क्योंकि आप देखेंगे कि जब तक प्रथम विश्व युद्ध चला उसके बीच आप देखिए कि हमारे देश में इस तरह की क्रांतिकारी घटनाएं, आंदोलन सुप्त अवस्था में पड़े रहे, कहीं-कहीं आपको लोगों को देखने को मिली। युद्ध ने भारतीय बुजुर्गा वर्ग को भी राष्ट्रीय आंदोलन के करीब लाने में मदद की। यानी कि इन्हें बुजुर्गा कहने का मतलब होता है कि जो व्यवसायी वर्ग थे, जो पूंजीवादी एक तरह से पूंजी रखने वाले लोग थे, लगाने वाले लोग थे, उनकी बात हो रही है। विदेशी प्रतिद्वंद्विता की अनुपस्थिति के कारण भारतीय औद्योगिक बुर्जुआ वर्ग ने युद्ध काल में खूब लाभ कमाया। और आप देखेंगे युद्ध के बाद इस लाभ को जारी रखने के लिए उसे एक सशक्त राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्र राष्ट्रवादी सरकार की जरूरत थी, जो उसे विभिन्न प्रतिगामी करों से बचाए और युद्ध उपरांत उत्पन्न मंदी से निकलने में सहयोग करे। और यही वजह थी कि रोलेट सत्याग्रह के प्रतिज्ञा पत्र पर बंबई के कुल हस्ताक्षरकर्ताओं में चौहत्तर परसेंट व्यापारी थे। और आप देखेंगे कि क्या हुआ कि पहले तो इन्हें लाभ हुआ, फिर उसके बाद इन्हें वो एक तरह से आदत पड़ गई लाभ की। और आप देखेंगे जो अंग्रेज व्यापारी थे उन्हें काफ़ी एक तरह से छूट दी जाती थी और भारतीय जो व्यापारी थे इन पर तरह तरह के कर लगाए जाते थे। तो ये भी चाहते थे कि हमें भी छूट मिले, हमारी भी स्वतंत्र सरकार हो, आज़ाद हो हम। प्रथम विश्व युद्ध के समय आप देखेंगे कुछ प्रमुख आंदोलन भी हुए। इसमें आप देखेंगे एक तो आपका होम रूल लीग आंदोलन। होम रूल का अर्थ होता है सुशासन, और जिसका तात्पर्य था कि ब्रिटिश शासन के अधीन सुशासन की प्राप्ति, यानी कि ऐसा शासन जिस पर बाह्य रूप से ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण हो लेकिन आंतरिक नियंत्रण भारतीयों के हाथ में हो। और इसका प्रमुख उद्देश्य संवैधानिक उपायों द्वारा शांतिपूर्वक सुशासन की प्राप्ति था। और इसके साथ ही सुशासन प्राप्ति में सभी वर्गों, जातियों और क्षेत्रों का पूर्ण सहयोग प्राप्त करना भी इसका प्रमुख लक्ष्य था। और इसके लिए होम रूल के नेताओं ने समाज में एकता और समानता स्थापित करने का भी प्रयास किया। और इस आंदोलन के अगर हम लोग माध्यम से इसके नेता, इसमें मुख्यतः आप देखेंगे एनी बेसेंट भारतीय जनता को राजनीतिक निष्क्रियता की अवस्था से जगाना चाहती थी और राजनीतिक और अधिकारों के प्रति सचेत करना चाहती थी। और होम रूल आंदोलन वास्तव में भारत के लिए स्वशासन की याचना नहीं बल्कि आधार अधिकारपूर्ण मांग की अभिव्यक्ति थी। और एनी बेसेंट को आप जानते होंगे कांग्रेस की पहली अध्यक्ष थी ये, ठीक है, पहली महिला अध्यक्ष थी। और वहीं अगर हम लोग कार्यक्रम की बात करें तो होम रूल लीग आंदोलन के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु एक विस्तृत कार्यक्रम अपनाया गया और सुशासन के प्रति भारतीय जनता में जागरूकता पैदा करना इसका प्रमुख कार्यक्रम था। और इसके लिए पत्र पत्रिकाओं व अन्य माध्यमों से का भी सहारा लिया गया। राजनीतिक शिक्षा व राजनीतिक मुद्दों पर बहस आयोजित करके राष्ट्रीय मुद्दों पर जनता में चेतना का विस्तार किया गया और इसके लिए राष्ट्रीय घटनाओं की जानकारी देने हेतु छात्रों के लिए कक्षाओं का आयोजन भी किया गया। पुस्तकालयों की स्थापना की गई, लोगों के बीच पर्चे बांटे गए, चंदा एकत्रित कर सामाजिक कार्यों हेतु लोगों को प्रेरित किया गया। यानी कि एक उद्देश्य इनका सीधा सा था कि लोगों में जागरूकता है, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हों।
दूसरा प्रमुख कार्यक्रम था सामाजिक आधार को निरंतर विस्तृत करना। इसके लिए ग्रामीण क्षेत्रों व क्षेत्रीय मांगों को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने का प्रयास किया गया। उदाहरण के लिए क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा और भाषाई आधार पर राज्यों के गठन को स्वराज की मांग से जोड़ना, नमक कर की समाप्ति करना, भू राजस्व दर में कमी आदि ग्रामीण मांगों को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने का प्रयास भी किया गया। अब आप लोग कहते हैं कि नमक को ही क्यों चुना था, नमक आंदोलन भी सुने होंगे। देखिए नमक ऐसा है कि इसमें आप देखते हैं कि ना तो हिंदुओं से जुड़ा हुआ है ना किसी और धर्म से, सभी लोग बराबर इसे खाने की बात करते हैं, समझ रहे हैं। वरना आप देखते हैं कि गाय को हिंदुओं से जोड़ दिया जाता है, सुअर को मुस्लिमों से जोड़ दिया जाता है। इसके साथ ही विभिन्न वर्गों में एकता बनाए रखने का सफल प्रयास भी किया गया। देखिए एनी बेसेंट की पिक्चर भी आप लोग देख रहे होंगे, क्या देख रहे हैं, पिक्चर भी आप लोगों को दिखाई दे रही है। और आप देखें कि हिंदू मुस्लिम एकता के नारे लगाए गए, छुआछूत व जातिवाद का विरोध किया गया, होम रूल के कार्यक्रमों के धर्मनिरपेक्ष स्वरूप को बनाए रखा गया और जिससे ब्रिटिश राज द्वारा हिंदू मुसलम मुस्लिम संप्रदाय के बीच खाई को बढ़ाया ना जा सके। और आंदोलन की अगर हम लोग विस्तार की बात करें तो आप देखेंगे अपने उद्देश्य उद्देश्यों पर विस्तृत कार्यक्रम के आधार पर होम रूल आंदोलन का स्वरूप अखिल भारतीय तो रहा ही और साथ का इसका विदेशों में भी प्रचार हुआ। भारत में तिलक के नेतृत्व में महाराष्ट्र व कर्नाटक में यह एक संगठित और पद सोपानिक आंदोलन के रूप में उभरा। तो दूसरी ओर आप देखेंगे एनी बेसेंट का कार्यक्षेत्र संपूर्ण भारत था और आप देखेंगे बाल गंगाधर तिलक का महाराष्ट्र कर्नाटक में रहा प्रभाव, जो विकेंद्रित विकेंद्रित आधार पर कार्य कर रहा था और प्रत्येक स्थान पर कोई भी तीन सदस्य मिलकर शाखा का निर्माण भी कर सकते थे, यानी कि आसानी थी शाखा का निर्माण करना। संयुक्त प्रांत में नेहरू जिन्ना, मद्रास में बेसेंट एनी बेसेंट, कलकत्ता में बी चक्रवर्ती और जे बनर्जी आदि इस आंदोलन के प्रमुख नेता थे। और भारत से बाहर इसका प्रचार आप देखेंगे लंदन में, अमेरिका में हुआ और लंदन में ग्राहम पोल ने ब्रिटिश जनमत को भारतीय समस्याओं के प्रति अवगत कराया और स्वशासन की भारतीयों की मांग को न्यायोचित को ब्रिटिश जनमत के समक्ष रखा और ब्रिटिश संसद की एक कमेटी ने होम रूल का समर्थन भी किया था। और दूसरी तरफ आप देखेंगे अमेरिका में इसका नेतृत्व लाला लाजपत राय ने किया था। उन्होंने एक सूचना केंद्र खोला और प्रवासी भारतीयों को इस संबंध में जानकारी प्रदान करने और समर्थन जुटाने का कार्य भी किया। और इसके साथ ही भारतीय होम रूल की मांग पर अंतर्राष्ट्रीय जनमत बनाने का भी कार्य किया गया। तो आप सोचिए कि प्रवासी भारतीयों का उस समय भी योगदान रहा है। आज भी आप देखते हैं हमारे प्रधानमंत्री साहब जाते हैं तो प्रवासी भारतीय जो वहाँ रह रहे हैं उनसे मिलते भी हैं।
आंदोलन के खत्म होने के कारण अगर आप देखें तो सरकार ने संवैधानिक सुधारों का वादा किया और परिणाम स्वरूप एनी बेसेंट के नेतृत्व में नरमपंथियों का एक गुट आंदोलन से अलग हो गया। यहाँ भी अंग्रेजों की रणनीति ही थी कि आप देखिए इनमें फूट डाली जाए और इन्हें अलग किया जाए। जो नरमपंथी थे, आप देखिए जैसे ही संवैधानिक सुधारों का इनसे वादा किया, ये अलग हो गए आंदोलन से। तिलक इंडियन अनरेस्ट के लेखक वैलेंटाइन सिरोल पर मुकदमा करने उन्होंने तिलक को भारतीय अशांति का जन्मदाता भी कहा, लंदन चले गए। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? तिलक को, बाल गंगाधर तिलक को। किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल ने, ठीक है। और लीग आंदोलन का मूल्यांकन अगर आप लोग देखें तो यह आंदोलन ऐसे दौर में शुरू हुआ था जब गर्मपंथी अंग्रेजों के दमनकारी प्रहारों से और नरमपंथी 1909 के संवैधानिक सुधारों से निराश, निराशा में डूबे हुए थे। और इसके परिणाम स्वरूप आप देखेंगे राष्ट्रीय आंदोलन संक्रमण के दौर से गुजर रहा था। ऐसे में होम रूल आंदोलन ने कांग्रेस और भारतीयों दोनों को एक नए जोश से भर दिया था और इससे राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न प्रकार से योगदान दिया है। एक आप देखेंगे होम रूल के नेताओं ने क्षेत्रीय व स्थानीय मांगों को भी राष्ट्रीय मांगों से जोड़ने का कार्य किया और जिसके परिणाम स्वरूप ग्रामीण भारत का भी जुड़ाव राष्ट्रीय आंदोलन से हुआ और कालांतर में इसने गांधीवादी आंदोलनों के लिए आधार दिया। तो आप देखते हैं कोई भी काम होता है उसका आगे योगदान देखा जाता है। और आप देखिए कि भारत की आज़ादी में अगर हम लोग बात करें तो हर उस नायक का एक तरह से योगदान है जिसने अंग्रेज़ों के खिलाफ बोला है, लिखा है या लड़ा है। आप देखिए कवियों का भी योगदान है, उन्होंने भी आप देखिए लिखा है उनके खिलाफ, जनता को एक तरह से जागरूक जागरूक करने का काम भी किया है। और इसी प्रकार होम रूल आंदोलन ने अपने अखिल भारतीय स्वरूप के कारण अब तक अलग अलग धलक रहे दक्षिण भारतीयों को भी राष्ट्रीय आंदोलन की धारा में लाने का कार्य किया। और इसके साथ साथ आप देखेंगे अपने धर्मनिरपेक्ष स्वरूप व जातिवाद, छुआछूत के विरोध के कारण हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने व निम्न वर्ग के लोगों की व्यापक भागीदारी को सुनिश्चित करने में भी अपना योगदान दिया होम रूल आंदोलन ने। होम रूल के सदस्य अधिकतर युवा नेता थे और जिन्हें इस आंदोलन से आंदोलन ने राष्ट्रीय नेतृत्व हेतु प्रशिक्षित किया। नेहरू, जिन्ना जैसे योग्य नेता आए। बाद में इन्हीं युवाओं ने भविष्य के राष्ट्रीय आंदोलन के नेतृत्व को भी संभाला। और आप देखेंगे आंदोलन के नेताओं में अपने कार्यक्रमों व उद्देश्यों के प्रचार हेतु समितियों का गठन किया और इससे कार्य अधिक कुशलतापूर्वक हो, होता था। और कांग्रेस के अंदर भी ऐसी स्थानीय समितियों का गठन किया गया जिससे संगठन को सुदृढ़ यानी कि मजबूत बनाया और राष्ट्रीय आंदोलन को संगठनात्मक स्वरूप प्रदान किया। और ये समितियों ने ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय साहित्य, पैदल मार्च, भाषण के माध्यम से जनता को राजनीतिक शिक्षा दी और राष्ट्रीय आंदोलन के सामाजिक आधार को व्यापक किया। आप लोगों को यहाँ से देखने को मिल जाएगा कि देखिए सभी का उद्देश्य तो एक ही है कि आज़ादी पाना।
चाहे आप देखिए कि मजदूर वर्ग हो, किसान वर्ग हो, सबका शोषण हो रहा था। तो यहाँ से सभी में एकता देखने को आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। और इसी आंदोलन के फलस्वरूप 1919 का एक एक्ट पारित हुआ और जिसके द्वारा भारतीयों को स्वशासन देने की घोषणा की गई। और यह कहा जा सकता है कि होम रूल आंदोलन ने राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसकी कुछ सीमाओं, सीमाएं परिलक्षित होती है, जिसके कारण यह आंदोलन दीर्घकालिक नहीं हो सका। यह आंदोलन 1917 तक आते आते कमजोर पड़ने लगा था और जिसके निम्न कारण है। एक कारण भी आप लोग याद रखिएगा, इसका योगदान भी याद रखिएगा, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इससे, ठीक है। नरमपंथी व गरमपंथी में वैचारिक मतभेद, यानी कि जो गरमपंथी नेता थे, नरमपंथी नेता थे, इनमें विचारों को लेकर आप देखिए कई तरह के मतभेद भी देखने को मिलते थे। जहां नरमपंथी सरकार से कुछ रियायत, रियायतें चाहते थे, तो वहीं गरमपंथी स्वशासन की मांग कर रहे थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे नरमपंथी 1919 के सुधारों को उसी रूप में स्वीकार करना चाहते थे, तो गरमपंथी सुधारों में संशोधन हेतु असहयोग आंदोलन चा-, चलाना चाहते थे। और इसकी समाप्ति का दूसरा कारण नेतृत्व का अभाव भी था, क्योंकि 1917 में स्वशासन दिए जाने की घोषणा के कारण एनी बेसेंट आंदोलन से अलग हो गई थी और तिलक इंडियन अनरेस्ट के लेखक सिरोल पर मानहानि का मुकदमा दायर करने हेतु इंग्लैंड चले गए थे। और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि होम रूल आंदोलन में अनेक सीमाएं व्याप्त थी, लेकिन फिर भी इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है। हम लोग क्या इनकार नहीं कर सकते हैं कि इसने, इसने राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। और यही कारण है कि होम रूल आंदोलन के बढ़ते प्र-, हुए प्रभाव को देखकर सरकार ने इसके प्रति आरंभ में दमन की नीति अपनाई और जिसके परिणाम स्वरूप बेसेंट को गिरफ्त-, एनी बेसेंट को गिरफ्तार भी कर लिया गया था। छात्रों की राजनीतिक बैठकों में भाग लेने पर प्रतिबंध भी लगा दिया गया था और अन्य महत्वपूर्ण नेताओं को भी गिरफ्तार किया गया था। लेकिन इसका जनता पर भी विपरीत प्रभाव पड़ा, इससे लोगों में अधिक रोष व्याप्त हो गया। इसके खिलाफ देशव्यापी प्रदर्शन भी होने लगे थे। उदाहरण के लिए सुब्रमण्यम अय्यर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि भी त्याग दी थी। और इन परिस्थितियों को देखते हुए अंततः सरकार ने दमन के स्थान पर समझौतावादी नीति का अवलो-, अवलंबन किया। यानी कि अंग्रेजों का आप देखिए कि हर तरह से समझौता करना है। कोई अगर आप देखिए डर से मान रहा है तो उसे डर से मनाना, और आप देखिए कि अगर कोई समझौता से मान रहा है तो उसे समझौता से मनाना। जिस तरह से आपने देखा होगा आजकल के नेताओं को कि केंद्र में जिसकी भी सत्ता होती है वो क्या करता है कि आप देखिए कि विधायकों को अपनी तरफ झुकाने के लिए, नेताओं को अपनी तरफ झुकाने के लिए तरह तरह की एजेंसियों का दुरुपयोग करते हैं। और फिर भी अगर नहीं कोई झुकता है तो आप देखते हैं उन्हें पैसा का लालच दिया जाता है। तो अंग्रेज भी हर तरह के हथकंडे अपनाते थे।
और श्रीमती एनी बेसेंट को रिहा कर दिया गया। और गृह सचिव मॉन्टेग्यू ने भारत में स्वशासन के लिए विभिन्न संस्थानों के क्रमिक विकास और भारत में ब्रिटिश साम्राज्य से जुड़ी उत्तरदायी सरकार स्थापित करने की घोषणा भी की। ये कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। ये आपके देखिए किसमें प्रीलिम्स में वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं किसी एग्जाम की, तो उसमें भी पूछे जा सकते हैं। एनी बेसेंट ने मूलतः होम रूल की स्थापना करने के लिए के संबंध में योजना बनाई थी। किसने? एनी बेसेंट ने। अप्रैल 1916 में तिलक ने पूना में इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की और उसके पाँच महीने बाद सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने मद्रास में होम रूल की होम रूल की लीग की स्थापना की थी। तो तिलक साहब ने कहा, ये आप देखिए पूना में कब की बात है, अप्रैल 1916, और एनी बेसेंट ने मद्रास में कब, सितंबर 1916 की ही बात है। महाराष्ट्र और केंद्रीय प्रांत में तिलक की होम रूल लीग, जबकि शेष भारत में आप देखेंगे एनी बेसेंट की होम रूल लीग सक्रिय थी। तिलक की होम रूल लीग के प्रथम अध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा थे और सचिव इसके एन सी केलकर थे, और जबकि एनी बेसेंट के सहायक सचिव जॉर्ज अरुंडेल थे और मोतीलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू जैसे नेता एनी बेसेंट की लीग में शामिल थे। और एनी बेसेंट भारत की पूर्ण स्वतंत्रता की विरोधी भी थी। किसकी? एनी बेसेंट भारत की पूर्ण स्वतंत्रता की विरोधी थी। और तिलक ने आप देखेंगे क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा और भाषाई राज्यों की मांग को स्वराज की मांग से जोड़ दिया था। और तिलक और बेसेंट के प्रयासों से आप देखेंगे 1916 में गर्मपंथियों को कांग्रेस में वापस भी ले लिया गया था। और जुलाई 1916 में तिलक को सरकार ने कारण बताओ नोटिस जारी किया। मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व में वकीलों की एक पूरी टीम ने तिलक की ओर से मुकदमा लड़ा था। आप समझ सकते हैं कि इतनी एकता थी, सोच सकते हैं। और फिर आप देखें गोखले की सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के सदस्यों को लीग का सदस्य बनने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन उन्होंने जनता के बीच भाषण देकर और पर्चे बांटकर होम रूल आंदोलन का समर्थन किया था, तो ये भी याद रखिएगा। और जून 1917 में एनी बेसेंट, जॉर्ज अरुंडेल और बीपी वाडिया को गिरफ्तार कर लिया गया था। और सर एस सुब्रमण्यम अय्यर ने इसके विरोध में सरकार सरकारी उपाधि नाइटहुड अस्वीकार कर दी थी। एक आप देखेंगे लखनऊ समझौता भी हुआ था 1916 में, और आप देखेंगे कि इससे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अपनी स्थापना दिसंबर 1906 के समय से ही मुस्लिम लीग कांग्रेस के की विरोधी थी। और एक बात आप लोगों को मालूम होगी कि किसकी बात हो रही है, मुस्लिम लीग की। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1906 में, दिसंबर की बात है, ठीक है।
तो ये भी याद रखिएगा। और फिर आप देखेंगे कि उनका विचार था कि मुस्लिम जनता का हित ब्रिटिश समर्थक दृष्टिकोण अपनाए बनाए रखने से ही पूरा हो सकता है और इसके लिए कांग्रेस का विरोध करना अपरिहार्य था। और उसके बाद आप देखेंगे लीग ने कांग्रेस की स्वशासन की मांग को कभी समर्थन नहीं किया था। इनका मुस्लिम जो भी नेता थे उस समय मुस्लिम लीग के, उनका मानना था कि अंग्रेजों के साथ अगर हम रहते हैं, उनकी बात सुनते हैं, तो हो सकता है कि उन्हें उन्हें कुछ फ़ायदा मिले, उनके हित पूरे हों। किंतु 1912 से 1916 के बीच परिस्थितियों ने कुछ इस प्रकार आकार लिया कि लीग के दृष्टिकोण में परिवर्तन आया और अब मुस्लिम लीग कांग्रेस के समीप आई और दोनों के बीच 1916 में लखनऊ में एक समझौता हुआ और इसी को आप लोग लखनऊ समझौता कहते हैं। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच हुआ था। अब आप सोचिए कि इतने दिन में मालूम ही चल जाता है, इतने दिन में मालूम ही चल जाता है कि कुछ मिल रहा है उनका, उनकी मदद करके, उनकी बात सुनकर या नहीं। और आप देखेंगे लीग के परिवर्तन दृष्टिकोण के पीछे कुछ कारण भी थे, जैसे बाल्कन युद्ध ये 1912-13 में हुआ था। तुर्की की शक्ति काफ़ी घट गई थी इस युद्ध में और इसका भू क्षेत्र भी कम हो गया था। और इस युद्ध में ब्रिटेन ने तुर्की को सहयोग देने से इनकार कर दिया था। तुर्की के शासक को दुनिया भर में मुसलमान अपना खलीफा यानी कि प्रधान मानते थे और इस प्रकार दुनिया के सभी मुसलमानों के लिए यह संवेदनशील विषय था। और भारतीय मुसलमानों ने तुर्की की शक्ति कम होने के लिए अंग्रेज को जिम्मेदार माना माना था, उत्तरदायी माना था और कांग्रेस को सहयोग देने का फैसला किया था इन्होंने। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान आप देखेंगे ब्रिटिश सरकार ने हिंदुओं और मुसलमानों का समान रूप से दमन किया। अली बंधुओं के अलावा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और हसरत मोहानी को नज़रबंद नज़रबंद किया था और आज़ाद पथ के अल अल हिलाल और मोहम्मद अली के पथ कामरेड को प्रतिबंधित किया था और इससे युवा मुसलमान ब्रिटिश शासन के विरोधी हो गए थे। यानी कि आपको बताया ना कि शोषण सबका हो रहा था, चाहे वो अंग्रेज हों क्या हो, अंग्रेज सबका शोषण कर रहे थे, वो चाहे किसी धर्म के हों, जाति के हों, समुदाय को हों, किसी कोई भी व्यवसाय भी कर रहे हों। तो ये आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। और फिर आप देखेंगे कि मुसलमानों का एक वर्ग बंगाल विभाजन को अंग्रेजों द्वारा मुस्लिमों के पक्ष में लिया गया निर्णय माना मानता था और उन उसका ब्रिटिश शासन से तब मोह भंग हो गया जब सरकार ने बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया था। और इसी समय मुस्लिम लीग के कुछ युवा समर्थक राष्ट्रवादी विचारों से भी प्रभावित हो रहे थे। वे ब्रिटिश शासन को हिंदुओं और मुसलमानों के लिए समान रूप से अभिशाप समझते थे, यानी कि बुरा समझते थे। और यह वर्ग मुसलमानों के हितों पर खतरा ना होने की शर्त पर कांग्रेस का सहयोग करने के लिए तैयार हो गया। अलीगढ़ में विश्वविद्यालय की स्थापना और उससे सरकारी मदद न दिए जाने से भी मुसल मुस्लिम समुदाय का शिक्षित तबका सरकार से नाराज था। तो ये कुछ कारण थे कांग्रेस की तरफ आने के, मुस्लिम लीग के अपने भी कुछ हित थे।
और इस तरह से आप देखेंगे दूसरी तरफ कांग्रेस इस बात को लगातार मानती आ रही थी कि उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष में देश के सभी समुदायों वर्गों की सामूहिक भागीदारी महत्वपूर्ण है। अगर अलग-अलग होकर इनसे लड़े तो आप देखिए हार निश्चित है। और आप देखिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी इसलिए मिली क्योंकि उससे पहले आप देखिए कि अठारह सौ सत्तावन में शुरू हो जाती है, हम लोग नहीं आज़ाद हो पाते हैं क्योंकि सभी में एकता नहीं थी, सब अलग-अलग बटे हुए थे, कुछ अंग्रेजों के साथी थे तो कुछ आप देखिए कि विरोधी थे। साथ ही यह समय क्रांतिकारी उभार का समय था और लीग की मुस्लिम संस्थाओं और एक दूसरे से सहयोग की इच्छुक थी और एनी बेसेंट और बंगाल बाल गंगाधर तिलक के सहयोग से कुछ हुए समझौते के प्रावधान इस तरह थे। लीग ने स्वीकार किया कि वह कांग्रेस के द्वारा उत्तरदायी सरकार की मांग का समर्थन करेगी और मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था की मांग को कांग्रेस ने भी स्वीकार कर लिया। और यह तय हुआ कि केंद्रीय व्यवस्थापिका में सभा में कुल निर्वाचित भारतीय सदस्यों का एक नौवां भाग मुसलमानों के लिए आरक्षित किया जाएगा। जो आरक्षण की बात करते हैं तो उसी की बात हो रही है। प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाओं में इनके लिए स्थान आरक्षित किए जाएंगे और यह स्वीकार किया गया कि किसी प्रस्ताव को वैसी स्थिति में पास नहीं किया जाएगा जबकि किसी समुदाय के विरुद्ध उसमें प्रावधान हो, तीन चौथाई सदस्य उस आधार पर का प्रस्ताव का विरोध करें। अगर हम लोग लखनऊ समझौते के मूल्यांकन की बात करें तो इसके सकारात्मक क्या पहलू रहे हैं और नकारात्मक क्या पहलू रहे ये भी देख लीजिए। सकारात्मक प्रभाव की देखें अगर हम लोग तो इस समझौते के बाद राष्ट्रीय आंदोलन के सामूहिक आधार का विस्तार हुआ और कांग्रेस को लीग का समर्थन मिलने से उसकी शक्ति में और वृद्धि हुई और ब्रिटिश शासन की फूट डालो और राजकरों की नीति को इस समझौते ने विफल कर दिया और इस समझौते ने राष्ट्रीय एकता की भावना मजबूत हुई और उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष की भारतीय इच्छा और सामर्थ्य में वृद्धि हुई। और आप देखेंगे इस समझौते ने मुसलमानों के अंदर व्याप्त इस भय को भी दूर किया कि स्वशासन प्राप्ति की स्थिति में कम संख्या के कारण उसकी स्थिति कमजोर होगी। समझौते से ब्रिटिश सरकार पर दबाव बढ़ा और इसी कारण फलस्वरूप उसने भारत की उत्तरदायी सरकार की स्थापना के प्रयास आरंभ कर दिए। अगस्त 1917 में मॉन्टेग्यू की घोषणा में स्वशासी संस्थाओं और उत्तरदायी प्रणाली के क्रमिक विकास का आश्वासन भी दिया गया। इसके कुछ नकारात्मक में नकारात्मक भी पहलू है, इन्हें भी नकारात्मक प्रभाव भी है। इस समझौते ने इस तथ्य को स्थापित किया कि हिंदुओं और मुसलमानों के हित एक दूसरे के विपरीत हैं और केवल मुस्लिम प्रतिनिधि ही मुस्लिमों के हितों की रक्षा कर सकता है। इस धारणा में दुई राष्ट्र सिद्धांत के बीच छिपे हुए थे, जो आगे चल के आप देखते हैं ना कि भारत पाकिस्तान के रूप में सामने आए। पृथक निर्वाचन की व्यवस्था मूलतः एक ब्रिटिश विचार था जो फूट डालो और राज करो की नीति से जुड़ा हुआ था। कांग्रेस ने इसे सम, इसे मान लिया था। समझौते में पृथक निर्वाचन को स्वीकार कर अंततः इस सिद्धांत को और भी समर्थन दे दिया।
और लीग को लीग को उसकी शक्ति के अनुपात में कहीं ज़्यादा तवज्जो दी गई और उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव तक लीग एक प्रभावशाली संस्था नहीं थी और लीग के लिए आरक्षित सीटों की संख्या उसके राजनीतिक आधार की अपेक्षा बहुत अधिक थी। उदाहरण के लिए लीग को पंजाब में 50 परसेंट, सिंध में 33 परसेंट सीटें दी गई, जबकि उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में लीग को पंजाब की चौरासी सीटों में केवल दो सीटें और सिंध में आप देखेंगे 33 में से केवल तीन सीटें जीत मिली थी। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि इन्हें कितना ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर तवज्जो दिया गया। और लीग जिन परिस्थितियों से प्रभावित होकर कांग्रेस की ओर झुकी थी, उनके महत्व को नहीं समझा गया। तुर्की के खलीफा के अवमानना और भारत की गुलामी के बीच कोई संबंध नहीं था और अन्य राष्ट्रीय आधारों के साथ यह सहकारक सहयोगी हो सकता था, पर केवल अपने आप में यह कारक वायवीय प्रकृति का था और इस प्रकार समझौते का आधार ही ठोस नहीं था। और यही कारण है कि खिलाफत आंदोलन के बाद कांग्रेस को लीग का सहयोग कभी नहीं मिला। और कांग्रेस ने मुस्लिम जनता के अपने राजनीतिक आधार की वृद्धि करने की बजाय इस समझौते के द्वारा अप्रत्यक्ष यह संदेश दे दिया कि लीग ही मुस्लिमों का प्रतिनिधि संस्था है। और परिणाम स्वरूप यह हुआ कि मुस्लिम समुदाय कांग्रेस के सापेक्ष लीग को अपनी संस्था के रूप में देखता रहा और कांग्रेस ने अपने, कांग्रेस से अपने को नहीं जोड़ सका। एक बात और जान लीजिए आप लोग, जैसे आज के समय में आप लोग देख लीजिए, ऐसा नहीं है कि आप देखिए कि बीजेपी, सभी बीजेपी की तरफ, सभी हिंदू बीजेपी की तरफ हैं, और ऐसा भी नहीं है कि सभी मुस्लिम ओवैसी को अपना नेता मानते हैं। उस समय भी आप देखिए ऐसा ही कर दिया कि मुस्लिम लीग, ऐसा नहीं था कि सभी मुस्लिमों का प्रतिनिधित्व मुस्लिम लीग करती थी। अगर ऐसा होता तो आप देखिए कि जो पंजाब सिंध में चुनाव हुए उनके, उसमें उनकी इतनी बुरी हार ना होती, लेकिन आप देखिए उन्हें एक तरह से मान्यता दे दी गई, तो इसी का ये नुकसान भी देखा जाता है। यह समझौता लीग और कांग्रेस नेताओं के बीच हुआ और समुदायों के बीच की खाई तो वैसे ही बनी रही, उसे पाटने के लिए किसी कार्यक्रम की व्यवस्था इस समझौते में नहीं की नहीं थी। एक तरह से आपने देखा होगा आजकल गठबंधन होता है राजनेता और राजनीतिक पार्टियों में, तो आपने देखा वो ऊपर दो राजनीतिक पार्टियां गठबंधन कर लेती हैं, लेकिन नीचे जो उनका वोटर होता है उनके बीच गठबंधन नहीं हो पाता है। एक बड़ा अच्छा उदाहरण देता हूं आपको। उत्तर प्रदेश में आपने देखा होगा कि मायावती और अखिलेश यादव हमेशा एक दूसरे के विरोधी रहे हैं, मुलायम सिंह यादव हो चाहे अखिलेश यादव हो। लेकिन आप देखिए लोकसभा 2019 में उन दोनों लो, लोगों ने एक तरह से क्या कर लिया था, गठबंधन कर लिया था, मिल गए थे, लेकिन फिर भी आप देखिए कोई ज़्यादा सफलता नहीं मिल पाई, क्योंकि नीचे जो वोटर था उन्होंने आपसी मतभेद बहुत थे और वो कभी एक नहीं हो पाए, नेता भले एक हो गए। तो ऐसा यहाँ भी देखेंगे, आपको समझ में आना चाहिए, कहीं का भी कोई भी उदाहरण अपने दिमाग में सेट रखिए। 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता अमेरिका चरम मजूमदार ने की, मजूमदार ने की थी। ये आपका वनडे एग्जाम में पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। 1916 की कांग्रेस लीग समझौता हुआ जो लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है, और इस समझौते में मोहम्मद अली जिन्ना और तिलक ने महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई। मदन मोहन मालवीय ने लखनऊ समझौते का विरोध भी किया था। किसने? मदन मोहन मालवीय ने। कांग्रेस लीग समझौते ने अलग अलग चुनाव मंडलों के घातक सिद्धांत को भी स्वीकार कर लिया था इसमें, ये भी याद रखिएगा। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रख लीजिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। कामागाटा मारू प्रकरण, ये मामला क्या था? कामागाटा मारू प्रकरण कनाडा में भारतीयों के प्रवेश से संबंधित विवाद था। और इसमें आप लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि कनाडा सरकार ने ऐसे भारतीयों का अपने यहाँ प्रवेश वर्जित कर दिया था जो भी जो भारत से नहीं आते थे। और कनाडा सरकार का यह कानून इसलिए भी अधिक कठोर माना गया था क्योंकि उन दिनों कोई ऐसा रास्ता नहीं था जिससे भारतीय सीधे कनाडा पहुंच सके। और नवंबर 1913 में कनाडा की सर्वोच्च अदालत ने ऐसे 35 भारतीयों को कनाडा में प्रवेश की अनुमति प्रदान कर दी जो सीधे भारत से कनाडा नहीं आए थे। और 35 भारतीयों के कनाडा में प्रवेश मिलने से उत्साहित सिंगापुर की एक भारतीय मूल के व्यापारी गुरदीप सिंह, क्या गुरदीप गुरदीत सिंह ने कामागाटा कामागाटा मारू नामक एक जहाज को किराए पर लेकर दक्षिण पूर्व एशिया के करीब 376 यात्रियों को बैठाकर वैंकूवर की ओर प्रस्थान किया। ये जरूर याद रखिएगा। और कामागाटा मारू जहाज के वैंकूवर पहुंचने से पूर्व ही कनाडा सरकार ने पुनः प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया। और वैंकूवर तट पर पहुंचे यात्री पुलिस की घेराबंदी के कारण जहाज से नीचे नहीं उतर पाए। और यात्रियों की अधिकार की लड़ाई लड़ने हेतु हुसैन रहीम, बलवंत सिंह, सोहनलाल पाठक की अगुवाई में सोरक कमेटी सौर कमेटी का गठन हुआ, जिन्होंने चंदा एकत्रित कर यात्रियों के लिए कानूनी लड़ाई लड़ने की योजना बनाई। और अमेरिका में रह रहे भारतीय भगवान सिंह, बरकतुल्ला रायचंद और मोहन सिंह ने भी यात्रियों के समर्थन में आंदोलन चलाया। और कनाडा सरकार के तख्त रवैये सख्त रवैये के कारण कामागाटा मारू जहाज को वैंकूवर की जल सीमा को छोड़ना पड़ा। जिस समय युद्ध छिड़ गया और अंग्रेजों ने जहाज को सीधे कलकत्ता आने का आदेश दिया। और कामागाटा मारू जहाज के बजबज कलकत्ता पहुंचने पर क्रोध यात्रियों और पुलिस में संघर्ष हुआ, जिसमें करीब आप देखेंगे 18 यात्री मारे गए थे और 202 यात्रियों को जेल में डाल दिया गया था। ये था पूरा माला मामला काटा कामागाटा मारू मामला। एक आप लोग सुनते हैं क्या, गदर आंदोलन। गदर आंदोलन मुख्य रूप से भारत के बाहर रह रहे अप्रवासी भारतीयों द्वारा प्रारंभ किया गया था, जो आप सभी जानते हैं कि किसी न किसी उद्देश्य से किसी दूसरे देश में रहते, उनकी बात हो रही है।
और इन आंदोलनकारियों में मुख्य रूप से भारत से निष्कासित क्रांतिकारी, व्यापारी, पंजाब व अन्य क्षेत्र से विदेश गए किसान, अन्य देशों से लाए गए भारतीय मजदूर, ब्रिटिश सेना के वे भारतीय सैनिक जिन्होंने ब्रिटिश सेना ने अपने अभियान की समाप्ति के बाद वहीं छोड़ दिया था, ये सभी इसमें शामिल थे। अगर अगर हम लोग इसके कारण की बात करें तो गदर आंदोलन के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार प्रमुख कारण थे प्रवासी भारतीयों की विभिन्न ब्रिटिश उपनिवेशों में फैली समस्याएं, जैसे भेदभावपूर्ण नीति, कड़े आप्रवासी नियम, पंजीकरण अधिनियम, होटलों व सार्वजनिक स्थलों आदि में प्रवेश पर रोक। और इन समस्याओं के समाधान में ब्रिटिश भारतीय सरकार इन आप्रवासियों के साथ असहयोग करती थी और परिणाम स्वरूप उनमें एक स्वाभाविक आक्रोश यानी कि गुस्सा था। और चूंकि सामान्यतः यह सीमित वर्ग था और पश्चिमी मूल्यों अर्थात स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व से परिचित हो चुका था। अब आप देखिए विदेशों में रह रहा था तो वहां से भी तो सीखेगा कुछ, और अपने आक्रोश को एक सांगठित रूप देना चाहता था। और अन्य कारण था इसमें जातीय विद्वेष की भावना, क्योंकि गोरे ब्रिटिश मजदूर भारतीय मजदूरों के साथ बुरा व्यवहार करते थे। गोरे मजदूरों व उनके संगठनों ने भारतीय मजदूरों के प्रवेश के खिलाफ आंदोलन भी शुरू किया था और ब्रिटिश सरकार ने गोरे मजदूरों का साथ दिया और जिससे भारतीयों में गुस्सा यानी कि असंतोष प्राप्त हुआ। ये हर लाला हरदयाल को देख लीजिए। इसमें कुछ और कारण थे, जैसे आप देखेंगे कि कामागाटा मारू जैसी घटनाओं ने इस आक्रोश को और बढ़ाया और इस जहाज को जिससे भारतीयों को लेकर कनाडा जाना था, कनाडा में प्रवेश रोक दिया गया और इसे वापस भेज दिया गया और जिससे लोगों में गुस्सा और आया यानी कि रोष व्याप्त था। अंतिम बात सबसे प्रमुख कारण जिसमें इन असंतोषजनक घटनाओं को दिशा दी वह था प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ। और गदर आंदोलनकारियों ने इस अवसर को अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने हेतु सशक्त संघर्ष आरंभ करना उचित समझा और सशक्त संघर्ष हेतु इनको हथियार व अन्य संसाधन उपलब्ध कराने का कार्य विभिन्न देशों में रह रहे सैनिकों ने सैनिकों से ने कराया। और इसके उद्देश्य और कार्यक्रम की बात करें तो सशक्त संघर्ष द्वारा अंग्रेजों को बाहर का रास्ता दिखाना, लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना करना और समतावादी समाज की स्थापना करना इसका मुख्य उद्देश्य था। अपने उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु गदर आंदोलनकारियों ने अनेक प्रकार के साधनों का प्रयोग कर आंदोलन को संगठित करने का प्रयास किया। उन्हें उन्होंने संगठनों की स्थापना द्वारा अपने विचारों का प्रसार भी किया, जैसे डी जी डी कुमार की स्वदेश सेवा गृह और यूनाइटेड इंडिया हाउस आदि इसमें शामिल थे।
आंदोलनकारियों ने प्रेस की भी सहायता ली और इसके द्वारा एक तरफ उन्होंने अखबारों के माध्यम से सामाजिक सुधारों का प्रयास किया, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे क्रांतिकारी गतिविधियों को प्रोत्साहन व समर्थन प्रदान किया। और उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं कि 1911 में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने फेंके जाने को उचित ठहराया गया और अन्य प्रवासियों में भारतीय राष्ट्रीय चेतना को जागृत किया। वहीं दूसरी ओर इन्होंने प्रेस का प्रयोग ब्रिटिश शोषण को उजागर करने में भी किया। और उदाहरण के लिए इन्होंने लोगों को बताया कि भारत, यानी कि भारत, भारत में प्रति व्यक्ति औसत आय कम होना, भारतीय संपदा की लूट करना, भारतीय उद्योगों का विनाश, सरकार का भेदभावपूर्ण रवैया आदि सभी ब्रिटिश साम्राज्य की ही देन है और हमें अपनी स्वतंत्रता और भविष्य के लिए इस ब्रिटिश राज के खिलाफ संघर्ष छेड़ देना चाहिए। इन क्रांतिकारी साधनों के साथ इन्होंने कड़े कानूनों में परिवर्तन करवाने हेतु समय समय पर भारत व इंग्लैंड में प्रतिनिधि मंडल भी भेजे। भारतीयों को एकताबद्ध करके प्रथम विश्व युद्ध के दौरान संघर्ष हेतु जागृत करने के लिए भारत की यात्राएं की और सैनिकों व किसानों में राष्ट्रवादी भावनाओं का प्रसार भी किया। अगर इसके मूल्यांकन को अगर आप लोग देखना चाहें तो अपने उद्देश्यों व विस्तृत कार्य प्रणाली व साधनों के प्रयोग द्वारा गदर आंदोलन जल्द ही बड़े भाग में फैल गया और इस आंदोलन ने राष्ट्रीय आंदोलन में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। गदर आंदोलन की सबसे प्रमुख विशेषता ये थी कि इसका या इसका योगदान तत्कालीन समाज की राजनीतिक चेतना का विकास करना था और इसने प्रवासी भारतीयों व भारत में रह रहे भारतीयों के बीच एक कड़ी का काम किया, जोड़ने का काम किया और जिसके कारण उनमें आपसी संपर्क अधिक बढ़ा। और इस आंदोलन ने संघर्ष हेतु नई रणनीतियों व कार्यक्रमों को विकसित किया। इस आंदोलन ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को एक अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्ध बना दिया, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले गए। और भारत के बाहर भारत के बाहर भारतीयों की स्वतंत्रता की मांग के लिए एक सशक्त जनमत भी तैयार किया। भारत में तो हो ही रहा था, इसके बाद आप देखेंगे बाहर भी देखने को मिला। गदर आंदोलनकारियों का एक महत्वपूर्ण योगदान उपनिवेशवाद के खिलाफ एक वैचारिक संघर्ष को प्रारंभ करना था। उन्होंने औपनिवेशिक शोषणकारी चरित्र का विश्लेषण कर उनकी वास्तविकता को जनता के समक्ष रखा और इसका एक प्रभाव यह भी हुआ कि अन्य देशों के समक्ष स्वयं को कल्याणकारी व प्रजातंत्र की हिमायती कहने वाली ब्रिटिश सरकार का वास्तविक रूप विश्व के सामने आया और इसके कारण भारत के समर्थन में वैश्विक जनमत का निर्माण हुआ। और गदर आंदोलन का धर्म धर्मनिरपेक्ष स्वरूप इसकी महत्ता को और बढ़ा देता है। यानी कि आप देखिए किसी एक धर्म का पक्ष नहीं ले रहा था, सभी धर्मों को एक तरह से समेटे हुए था। इसके सदस्यों में आप देखेंगे हिंदू, मुस्लिम, सिख आदि सभी धर्मों वर्गों में से थे और इसका प्रमुख पत्र गदर भी अनेक भाषाओं में छपता था और इस प्रकार इसने राष्ट्रीय आंदोलन के धर्मनिरपेक्ष स्वरूप को व्यवहारिकता प्रदान की। और गदर आंदोलन की एक और विशेषता थी या इसका योगदान था कि लोकतंत्र व समाजवादी सिद्धांतों का प्रचार जैसे समतावादी समाज की स्थापना करना है।
और इसकी इसकी इसी विचारधारा का प्रभाव जिसके कारण कालांतर में अनेक किसान नेता व कम्युनिस्ट नेतृत्व का उदय देखने को मिला। एक महत्वपूर्ण योगदान भारत की प्रथम अस्थायी सरकार का गठन भी करना था इसका, और जिसे कई देशों में मान्यता भी प्राप्त थी। पहली बार राजा महेंद्र प्रताप की अध्यक्षता में अफगानिस्तान में भारतीयों की निर्वाचित सरकार का गठन हुआ, जिसे कई देशों का समर्थन था। साथ ही गदर आंदोलन ने पंजाब में धर्मनिरपेक्ष किसान व राष्ट्रीय आंदोलनों की नींव भी रखी थी। और अंततः आप देखेंगे यह कहा जा सकता है कि गदर आंदोलन ने राष्ट्रीय आंदोलन में तो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई ही है, साथ ही विदेशों में भी भारतीय भारतीयों के पक्ष को रखा और समर्थन भी प्राप्त किया। उपरोक्त विशेषताओं व प्रभाव के बाद भी गदर आंदोलन शीघ्र ही समाप्ति की ओर अग्रसर हो गया, जिसका कारण इसमें अंतर्निहित कुछ कमियां थी। ये बढ़ा तो, लेकिन उतने ही जल्दी आप देखिए एक खत्म भी हुआ। इसमें एक तो सबसे बड़ी कमी थी कि साधनों के संबंध में दूरगामी रणनीति का अभाव था और उन्होंने सीमित साधनों के साथ संघर्ष आरंभ कर दिया था और जिसके कारण बाद में भी संघर्ष को विराम देना पड़ा। जनशक्ति पर अतिशय विश्वास के कारण भी गदर आंदोलन जल्दी समाप्त हो गया। उनका विश्वास था कि भारत में उन्हें पूर्ण समर्थन प्राप्त होगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया क्योंकि पंजाब में सरकार के दमन के कारण लोग इनसे दूर रहे और पंजाबी महंतों द्वारा इसे इन्हें पतित सिख घोषित कर दिए जाने से अशिक्षित जनता ने इनके साथ सहयोग नहीं किया। और शेष भारत में संवैधानिक होम रूल आंदोलन प्रभावी था और सशक्त संघर्ष के लिए लोग तैयार भी नहीं थे। और इसके अलावा इसकी सांगठिक सीमा भी थी, जैसे निरंतरता प्रदान करने वाले नेतृत्व व संगठन का अभाव, अधिकतर नेता सैनिक प्रचारक आदि थे और लेकिन उसमें सांगठिक क्षमता नहीं थी। और उपयुक्त कुछ सीमाओं के कारण यह भी गदर आंदोलन समय से पूर्व समाप्त हो गया ब्रिटिश दमन द्वारा, लेकिन इसने राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में सराहनीय योगदान दिया और, और उसे कुछ चिरस्थायी मूल्य भी प्रदान किए। और इस प्रकार आप लोग समग्र विश्लेषण के आधार पर कह सकते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय राजनीति आंतरिक व बाह्य दोनों स्तरों पर कार्य कर रही थी और ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ इसको दोनों ही स्तरों पर पर्याप्त सफलता भी प्राप्त हुई और विभिन्न विचारधाराएं अब भी विद्यमान थी, चाहे उद्देश्य स्वशासन, ब्रिटिश शासन से मुक्ति या साधन संवैधानिक व सशक्त संघर्ष अलग अलग रहे हों, लेकिन फिर भी अंतिम उद्देश्य सभी सफल रहे और राष्ट्रीय आंदोलन को तीव्रता मिली इससे। और प्रत्येक आंदोलन ने कुछ ऐसे मूलभूत सिद्धांतों का प्रतिपादन भी किया जो आगे आने वाले आंदोलनों के लिए आधार बने, जैसे संवैधानिक साधन, धर्मनिरपेक्षता, ग्रामीण स्तर तक प्रसार, विभिन्न वर्गों को आंदोलन में शामिल करना हो, हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करना हो।
और देखिए आप लोग छोटी छोटी कोशिशें करते रहते हैं तो आगे चलकर सफल होते हैं, सभी कोशिशों का योगदान रहता है। और यह कह सकते हैं आप लोग कि अतिशयोक्ति नहीं होगा ये कहने पर कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सभी भारतीयों ने व स्वतंत्रता की दिशा में सभी ने अपने स्तर पर एक एकताबद्ध प्रयास किए और परिणाम स्वरूप गांधीवादी आंदोलनों का स्वरूप विशिष्ट वर्गीय व क्षेत्रीय न रहकर सभी वर्गों को समाहित किए हो और किए हुए और अखिल भारतीय बना रहा। आज के समय में आप देखिए इतिहास जो नहीं पढ़ते हैं, जो इतिहास से दूरी बनाए रहते हैं, वो आप देखते होंगे कि कुछ लोग गांधी को गाली देते रहते हैं, कुछ लोग आप देखते हैं कि किसे, महात्मा गांधी हो, चाहे आप देखिए भीमराव अंबेडकर हो, चाहे आप देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो, इन्हें इनकी आलोचना करते रहते हैं। और बहुत सारे लोग आप देखिए दूसरे पक्ष को गाली देते रहते हैं। लेकिन असल में क्या है कि इन्हें ना तो इतिहास से इनका कोई लेना देना है, ना ही इन्हें इतिहास समझ में आता है, ना ही इन्होंने इतिहास पढ़ा है। अपनी जगह आप देखिए सभी का योगदान रहा है। और हमारे पूर्वज हैं तो आप देखिए कि कहीं किसी से गलती थोड़ी बहुत हो सकती है, क्योंकि भगवान तो थे नहीं, लेकिन आप देखिए उन गलतियों के लिए एक तरह से ये कह देना कि इनका योगदान नहीं था, उनका योगदान नहीं था, ये मुझे लगता है गलत है। एक कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। उत्तरी अमेरिका का पश्चिमी सागर तट 1914 के बाद से पंजाबी आप्रवासियों का स्थायी घर बनने लगा था। क्या बनने लगा था? घर बनने लगा था। और इसमें कुछ और पॉइंट हैं इस तरह की, आप देखिए प्रीलिम्स में हो या स्टेट PCS प्रीलिम्स में हो, सिविल सर्विस में हो, वन डे एग्जाम में हो, पूछ लेता है। 1908 में कनाडा में भारतीयों के घुसने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। 1907 में उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट पर निर्वाचित जीवन व्यतीत कर रहे रामनाथ पुरी ने सर्कुलर ए आज़ादी, आज़ादी का परिपत्र बांटा और जिसमें स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किया गया था। तारकनाथ दास ने वैंकूवर में फ्री हिंदुस्तान शुरू किया और जिसकी भाषा काफ़ी उत्तेजक व राष्ट्र भावना से ओतप्रोत थी। और जीडी जीडी कुमार ने बैंका वैंकूवर में स्वदेश सेवक गृह की स्थापना की और गुरुमुखी में स्वदेश सेवक नामक अखबार भी निकालना शुरू किया था। तारकनाथ दास और जीडी कुमार ने सिएटल में यूनाइटेड इंडिया हाउस की स्थापना की थी। गदर आंदोलन में सबसे पहले प्राण फूका एक सिख ग्रंथी भगवान सिंह ने और वैंकूवर में 1913 के शुरू में उन्होंने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ हथियार उठाने और उसे उखाड़ फेंकने का आह्वान भी किया था और जनता से अपील की थी कि वह वंदे मातरम को क्रांतिकारी सलाम माने। और लाला हरदयाल अप्रैल 1911 में कैलिफोर्निया पहुंचे। थोड़े दिनों तक आप देखेंगे स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में अध्यापन किया इन्होंने और जल्द ही राजनीतिक गतिविधियों में शरीक हो गए। लाला हरदयाल ने एक पर, पर्चा युगांतर जारी किया जिसमें हार्डिंग पर हमले को उचित ठहराया गया था। मई उन्नीस सौ ग्यारह उन्नीस सौ तेरह में पोर्टलैंड में हिंदू हिंदी एसोसिएशन का गठन किया गया। काशीराम के घर में इसकी पहली बैठक भाई परमानंद, सोहन सिंह भाकना और हर नाम सिंह तुंडी तुंडी लाट व अन्य लोगों ने भाग लिया था।
सैन फ्रांसिस्को में युगांतर आश्रम की स्थापना की गई, जो गदर आंदोलन का मुख्यालय था। और पहली बार नवंबर 1913 को गदर का पहला अंक उर्दू में प्रकाशित हुआ। 9 दिसंबर को यह गुरुमुखी में भी छपने लगा था। गदर का प्रकाशन उर्दू, पंजाबी, मराठी, अंग्रेजी, हिंदी, गुजराती और इसका एक अंक पख्तूनी भाषा में भी निकाला जाता था। करतांग सिंह करतार सिंह सराभा और रघुवीर दयाल गुप्त ने भारत में गदर आंदोलन के प्रचार प्रसार के लिए सक्रिय रूप से कार्य किया। करतार सिंह सराभा को बाद में गदर षड्यंत्र में शामिल होने का आरोप में फांसी भी दे दी गई थी। जो आज हम लोग आज़ादी देख रहे हैं ना, इतनी आसानी से नहीं मिल गई है। राजा महेंद्र प्रताप और बरकतुल्ला ने अफगानिस्तान के अमीर की मदद से काबुल में एक अंतरिम सरकार गठन किया। इसे जर्मनी और रूस से मान्यता भी मिली थी। गदर आंदोलन के ज़्यादातर नेता सिख थे और लेकिन उसका चरित्र मूलतः धर्मनिरपेक्ष था और गदर क्रांतिकारियों में किसी तरह की क्षेत्रीय भावना भी नहीं थी। और गदर आंदोलनियों आंदोलनकारियों ने पंजाबियों का समर्थन जुटाने के लिए कभी भी सिखों या पंजाबियों के धर्म गुरुओं का गुणगान भी नहीं किया था। चलिए ये भी याद रखिएगा। और खिलाफत आंदोलन के बारे में जान लीजिए, इससे भी कई बार आप देखते हैं क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो आप देखेंगे कि 1918 में दिल्ली में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन संपन्न होता है और जिसमें एम ए अंसारी ने अरब भूमि को खलीफा को वापस करने की मांग की और गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने अंसारी के साथ 1919 में लखनऊ के एक सम्मेलन में अखिल भारतीय खिलाफत समिति का गठन करते हैं और जिसके अध्यक्ष बंबई के सेठ छोटानी और सचिव मौलाना शौकत अली थे। और फरवरी 1920 में आप देखेंगे को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नेतृत्व में खिलाफत सम्मेलन कलकत्ता में होता है, जिसमें असहयोग आंदोलन के पक्ष में एक प्रस्ताव पारित होता है और एक खिलाफत दिवस खिलाफत दिवस मनाने का निर्णय भी लिया जाता है। अगले कुछ महीनों में कई अन्य बैठकें भी हुई। जब आप देखेंगे 15 मई 1920 को तुर्की के साथ सेब्रे की संधि की घोषणा हुई और बाद में केंद्रीय खिलाफत समिति ने अपनी बैठक बैठक में एक अगस्त से असहयोग असहयोग शुरू करने का निर्णय लिया था। देखिए खिलाफत आंदोलन की तस्वीर एक। कारणों की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो आप देखते हैं खिलाफा, खिलाफत आंदोलन खलीफा के मुद्दे से जुड़ा हुआ था। ऑटोमन तुर्क साम्राज्य का सुल्तान संपूर्ण मुस्लिम जगत के लिए मोहम्मद साहब का उत्तराधिकारी यानी कि खलीफा था और इसके साथ ही वह इस्लाम के प्रमुख धार्मिक स्थलों का स्वामी भी माना जाता था। तुर्की के सुल्तान ने प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी का साथ दिया था और जर्मनी की हार के साथ ही यह स्पष्ट हो गया कि तुर्की के साथ सम्मानजनक व्यवहार नहीं होगा और उस समय मुस्लिम समाज में यह आशंका बलवती होने लगी कि खलीफा के साथ सम्मान को चोट पहुंचेगी और ऐसा हुआ भी। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने मुस्लिमों को इसके लिए आश्वासन दिया, परंतु फिर भी पूरे विश्व में प्रयास की जरूरत महसूस की गई और विभिन्न खिलाफत कमेटियों के गठन के द्रष्टव्य होती है। और इसी संदर्भ में जब 1920 में सेब्रे की संधि घोषित हुई, जिसमें आप देखेंगे कि जिसमें देखेंगे इस संधि में आप लोगों को तुर्की साम्राज्य के विघटन के साथ साथ अन्य कठोर शर्तें भी थी और इसे आंदोलन का रूप दे दिया गया। और जहाँ तक गांधी जी व उनके पहल उनके पहल पर कांग्रेस द्वारा इस आंदोलन के समर्थन का कारण है, तो गांधी जी खिलाफत को हिंदू मुस्लिम एकता का स्थापना एकता स्थापना का एक अवसर मानते थे। यानी कि गांधी जी एक तरह से अवसर देख रहे थे कि अभी ये अच्छा मौका है कि हिंदुओं और मुस्लिमों में एकता कायम की जा सकती है, जो अगले सौ सालों में भी प्राप्त नहीं होगा। और गांधी जी का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम एकता द्वारा सत्याग्रह के माध्यम से मुसलमानों की सुरक्षा सुनिश्चित करना, आंतरिक सुरक्षा शांति स्थापित करना और सांप्रदायिक एकता समन्वय सहिष्णुता का लक्ष्य भी प्राप्त करना था। कुछ घटनाक्रम और हैं, इन्हें भी देख लीजिए। दिसंबर 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में खिलाफत आंदोलन के समर्थन में एक प्रस्ताव भी पारित किया जाता है। कांग्रेस और खिलाफत समिति के बीच त्रिपक्षीय उद्देश्यों के लिए समझौता हुआ, जिसमें गांधी जी ने प्रमुख भूमिका निभाई। और यह उद्देश्य था पंजाब की शिकायतों को दूर करना, खिलाफत की गलतियों को संशोधित करना, स्वराज की स्थापना करना। यह आंदोलन पूरे देश में फैल जाता है और जिस पर थोड़ी बहुत ब्रिटिश प्रतिक्रिया भी हुई। और उसके बाद आप देखेंगे 8 जुलाई 1921 को अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन कराची में होता है, जिसमें भारतीय सेना ने मुस्लिम सैनिकों को अपनी नौकरी छोड़ देने का आह्वान किया। और गांधी द्वारा 1922 में शुरू में असहयोग आंदोलन को समाप्त करने के निर्णय ने खिलाफतियों को विभाजित कर दिया और 1922 में तुर्की में यंग तुर्क विद्रोह ने आंदोलन का ध्यान भंग कर इसे निरर्थक बना दिया। इसका परिणाम क्या हुआ? तो आप देखेंगे कि खिलाफत आंदोलन ने प्रारंभिक दौर में हिंदू मुस्लिम एकता को बहुत बढ़ावा दिया और इसका प्रतिफल हम असहयोग आंदोलन के दौरान व्यापक हिंदू मुस्लिम एकता का परिदृश्य पाते हैं और जिसने कांग्रेसी प्रभाव को गांव तक पहुंचा दिया और साथ ही इसने मुस्लिम समुदाय में व्यापक राष्ट्रीय भावना का प्रसार हुआ और भारत का पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस से पह, कांग्रेस से पहले मुस्लिम संगठन द्वारा स्वीकार किया गया। और लेकिन आप देखेंगे इसी एकता की सफलता सतत नहीं रही और इसका बड़ा कारण यह था कि सरकार के विरुद्ध एकजुट होकर लड़ते समय भी कांग्रेस व खिलाफत के उद्देश्य अलग अलग थे, लड़ रहे थे लेकिन आप देखेंगे उद्देश्य अलग अलग थे। गांधी खिलाफत को आज़ादी की लड़ाई के लिए इस्तेमाल कर रहे थे, जबकि खिलाफत से जुड़े मुस्लिम भारत की स्वतंत्रता के लिए उतना नहीं लड़ रहे थे जितना कि इन्हें तुर्की की स्वतंत्रता बनाई रख रखी जाए। और ऐसे में ऐसे कोई वापसी और तुर्की की जनता द्वारा जनमत द्वारा खलीफा के पद की समाप्ति ने हिंदू मुस्लिम एकता के आधार को भी समाप्त कर दिया और उस तीव्र धार्मिक भावना को भी जन्म दिया जिसकी अभिव्यक्ति सांप्रदायिक दंगों की श्रृंखला में होती है। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपका प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो राजनीति आती है उसका काम खत्म हो जाता है। तो चलिए आपका चैप्टर खत्म हो जाता है। अगले चैप्टर में हम लोग भारत में क्रांतिकारी जो आंदोलन होते हैं उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे।
ठीक है, इसमें कुछ सवाल हो तो आप लोग बता सकते हैं, सुझाव हो तो वो भी दे सकते हैं। प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति के बारे में कोई और डाउट हो तो भी पूछ ही लीजिएगा। ठीक है, चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।